हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं एपीएस आपका स्वागत करता हूं आपका लैब पर, ठीक है। तो कैसे हैं आप लोग, कैसी चल रही तैयारी? अभी मैं आप लोगों की चैट पढ़ रहा था। अच्छा, पहली बात, सभी को महाशिवरात्रि बहुत बहुत बधाई सबको, हर हर महादेव। लोगों कमेंट्स भी आ रहे हैं यहाँ पे, बहुत बढ़िया। दीप्ति का कमेंट पढ़ रहा था मैं, दीप्ति का एक डाउट मैं देख रहा था अभी, बहुत अच्छा आपका सवाल है दीप्ति, ठीक है। तो दीप्ति का जो सवाल था, दीप्ति ये बोल रही थी कि जो गुप्ता पीरियड में जो लैंग्वेज थी वो क्या थी, प्राकृत थी या संस्कृत थी? ये दीप्ति का सवाल है, ठीक है। चलो, तो सिंपल सी बात है यार, देखो मैंने बोला था गुप्ता पीरियड में कराया था आपको। गुप्ता पीरियड में आपने एक चीज देखी होगी कि बहुत सारी खोजें हुई, चाहे वो आपका मेडिकल के फील्ड में हो, चाहे आपका लिटरेचर के फील्ड में हो, चाहे वो आपके एस्ट्रोलॉजी या खगोल विधि के फील्ड में हो, चाहे वो मैथमेटिक्स के फील्ड में हो। तो जितनी भी किताबें वो मिली हैं लिखी हुई, वो किस लैंग्वेज। नमस्ते सबको, नमस्ते, हर हर महादेव, हर हर महादेव, ठीक है। जो जितनी भी आपको जो बुक्स मिल रही हैं वो आपको किसमें मिल रही हैं? संस्कृत में मिल रही हैं। सब कुछ किसमें लिखा हुआ है? संस्कृत में लिखा हुआ है। क्लियर? किसमें? संस्कृत में। तो जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो क्या है? संस्कृत है, पहली चीज, ठीक है। लेकिन एक वहां पे सवाल ये उठता है कि जो नाटक होते थे या जो कई सारे जो टेक्स्ट मिले हैं उन पर नाटक होते थे, तो उसमें शूद्र और वुमेन्स को कौन सी लैंग्वेज में वो बोलते थे, कौन सी लैंग्वेज उनको अलाउ थी बोलना, तो वो लैंग्वेज क्या थी आपकी? वो प्राकृत थी। क्योंकि वैदिक कल्चर में आपने पढ़ा कि जो संस्कृत थी वो किसकी जो भाषा थी वो दूसरे लोगों की थी, मतलब ऊंचे लोग मानते थे कि देव भाषा है, आम लोगों की भाषा वो नहीं थी। तो आम लोगों की भाषा क्या थी आपकी? प्राकृत और पाली। जय महाकाल, जय महाकाल, बहुत बढ़िया। आ जाओ सब लोग यार जितने भी हो, पहली चीज एकदम से आ जाओ, दो तीन तीन चार महीना है, एकदम रगड़ के पढ़ो बढ़िया से। संगम पीरियड, कॉस्मोपॉलिटिकल अलंकृता, मैंने बोला ना आपसे कि देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कई चीजें होती हैं जो हमको छोड़नी होती है। अब एग्जाम को जो पॉइंट देखो, जैसे संगम है, संगम डायनेस्टी हो गई आपका, जितने भी हो गए, यहां से क्वेश्चन बहुत ही मुश्किल से बनते हैं। जो क्वेश्चन आएंगे वो कहां से आते हैं आपके? आर्ट एंड कल्चर, कला एंड संस्कृति से आते हैं। तो जब आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट इसके बाद जब शुरू करेंगे अपन लोग, तो वहां पे आर्ट एंड कल्चर में देख लेंगे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वहां पे डिटेल में, बहुत डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है। सेम चीज आएगी किसके साथ आपकी? राजपूत के साथ। तो राजपूत में आपका कुछ एक दो पॉइंट है आपका, जो खजुराहो वगैरह बनाया वो किसने बनाया, एक दो पॉइंट आपके आते हैं, वो पूछे जाएंगे बस राजपूत में। राजपूत से भी क्वेश्चन आपके नहीं आते हैं। तो मीडिएवल में भी आपका जो सब, जो शुरू होता है, जो सवाल आते हैं आपके किससे आते हैं? दिल्ली सल्तनत और मुगल काल। दिल्ली सल्तनत, मुगल काल, और उसी टाइम पे पैरेलल में शुरू हो जाएगा क्या? ब्रिटिशर्स आपके जो अंग्रेज आएंगे इंडिया में। क्लियर?
सोम शर्मा सर मूल विधि कब करवाएंगे? भाई मूल विधि हम जरूर करवाएंगे, इतिहास और पॉलिटी खत्म होने के बाद पूरा करवाएंगे एकदम सुकून से और बहुत बढ़िया तरीके से करवाएंगे और समझ में आपको आएगा। जो मैं बोल रहा हूं वो आपको समझ में कब आएगा, जब आप हिस्ट्री और ज्योग्राफी करने के बाद, सॉरी हिस्ट्री एंड पॉलिटी करने के बाद आप क्या करोगे, मूल विधि करोगे। और जो आपके जो ज्योग्राफी की क्लासें हैं, जो भूगोल की क्लासें हैं, वो कहां पे चल रही हैं? वो सुबह वाले बैच में चल रही हैं। आप लोग करना चाहो तो आप कर सकते हो, इनफैक्ट कर लो यार, बहुत फायदा होगा आपको। अभी पढ़ लोगे एक बार, फिर एक बार इसमें पढ़ लोगे तो दो दो बार क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। तो जो चीजें छूटेंगी वो आपकी क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो यार सिंपल सी बात है, हमने क्या कर लिया था कि गुप्ता पीरियड कर लिया था। गुप्ता पीरियड करने के बाद देखो यार, जो एंशिएंट में है गुप्ता पीरियड तक आता है, फिर आपका जो संगम डायनेस्टी वगैरह है, क्योंकि बात करें किसकी, साउथ की बात करें तो उस साइड भी क्या कई सारी डायनेस्टी बनके उभरी, लेकिन कुछ उनका आर्ट एंड कल्चर में वो योगदान है, हम पढ़ेंगे आर्ट एंड कल्चर में। रही बात जो अब मध्यकालीन भारत में हम क्या कर चुके हैं, प्रवेश कर चुके हैं, किसमें, मध्यकालीन भारत में। ठीक है, तो मध्यकालीन भारत में मिडिवल इंडिया में अभी तक देखा आपने कि जो राजनीति चल रही है, राजनीति आपने देखा कि कैसे एक जो सभ्य राजनीति थी, वैदिक कल्चर था, कैसे वो आपका लड़ाई झगड़े में कैसे क्या हुआ, तब्दील हो गया। अब क्या होगा, इसमें जो षड्यंत्र वगैरह हैं, जो आपकी राजनीति है वो क्या होगी, चरम सीमा पे होगी। अटैकर्स जो अटैक होंगे, हमले होंगे, वो भी क्या होंगे, अपनी चरम सीमा पे होंगे। और इंडिया में क्या होगा, बाहरी शक्तियों का आना क्या हो जाएगा, प्रवेश हो जाएगा। ठीक है, अब सवाल मेरा आपसे यह है, डेमो क्लास आज लास्ट है क्या? किसने बोला लास्ट है? निधि सिंह, लास्ट क्लास नहीं है। ठीक है, चलो तो सवाल मेरा यह है कि जब इंडिया इतना सशक्त था, आपका मगध एम्पायर था, उसके बाद गुप्ता थे, उसके बाद राजपूत आए, इतने लोग जब सशक्त थे तो लोगों के जो आक्रमण बाहर से वो क्यों हुए? क्या ऐसा कारण था कि लोग वहां पे आक्रमण आके करने लगे? तो सिंपल सा फंडा यार ये है कि जो डायनेस्टीज थी आपकी, बात करूं अगर मैं, कि कई सारे जो राजपूत डायनेस्टी थी, राजपूत डायनेस्टी ने क्या किया, जन्म लिया। तो राजपूत से क्या थे, राजपूत के कई सारे घराने होते थे, कई सारे रजवाड़े होते थे और वो बहुत अलग अलग होते थे। ऐसा कोई सेंट्रल पावर नहीं थी, जैसे मगध में क्या था उस टाइम सेंट्रल पावर थी कि किसी को क्या करे, एक को क्या करे, पूरा देखे। ये जो हिस्से थे रजवाड़े क्या थे, आपस में बटे हुए थे और आपस में ही क्या करते थे, लड़ते रहते थे। किसके लिए, अपना शक्ति के लिए, अपना हासिल करने के लिए उसको। क्लियर? पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा, पूरा होगा यार। मतलब ये वही बात हो गई मेरे भाई, खाना खाने बैठो सुकून से खाओ, पेट भर जाएगा, अपने आप पता चल जाएगा। ठीक है, और हम बता रहे हैं आपको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
समस्या नहीं है, परेशान नहीं होइए, वादा किया पूरा करेंगे करेंगे। एग्जाम डेट देखो अभी आई नहीं है, मुझे लग रहा है जुलाई अगस्त में होगा। अगर एग्जाम डेट अभी आ भी जाती है, ठीक है, तब भी हम आपका पूरा करेंगे, भले ही आपकी दो घंटे क्लास लेनी पड़े, पूरा करेंगे एकदम, ठीक। तो अभी क्या था, ये राजपूत जो थे क्या थे, ये बटे हुए थे, यूनिटी इनमें नहीं थी, आपस में भी लड़ते रहते थे। इस चक्कर में क्या हुआ, और लोगों ने क्या करना, आक्रमण करना शुरू किया और उस आक्रमण को झेल वो नहीं पाए। इसीलिए बहुत ज्यादा राजपूत से क्वेश्चन आपके नहीं आते हैं। राजपूत डायनेस्टी से बस आपका एक आध क्वेश्चन आता है, जो कि आपके बैटल्स हुए थे किसके टाइम पे, जब आपका गौरी वगैरह अटैक करेंगे यहाँ पे, तो जो अटैक के टाइम पे जो युद्ध के युद्ध होंगे तराइन वगैरह के, वहीं पे आपका जिक्र होगा किसका, राजपूत डायनेस्टीज का। तो पैरेलल में आपकी जो राजपूत डायनेस्टी है वो भी आपकी चलेंगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो सिंपल सी बात है कि जो मिडिवल इंडिया को कितने पार्ट में बांटा जाता है या कितने भाग में इसको बांटते हैं, तो जो मिडिवल इंडिया है वो आपका कितने भाग में बांटते हैं, इसका दो चरणों में बांटते हैं, दो चरणों में। तो एक तो आपका आता है कब, 725 से लेके आपका 1205 तक, नोट कर लीजिए कि कहीं करना हो तो, जिसको बोलते हैं कि हम लोग अर्ली मिडिवल बोलते हैं या प्रारंभिक मध्यकाल बोलते हैं। दूसरा आपका बोलते हैं कब, 1206 से 1526, ये हो गया आपका क्या, लेटर मिडिवल हो गया या बाद का जो मध्यकालीन शासन हो गया। फिर आपका जो 1526 में है, इसके बाद से क्या होगा, मुगल्स का टाइम आ जाएगा और यहां पे अंग्रेज भी आ जाएंगे, पुर्तगाली भी आ जाएंगे, आपके डच भी आ जाएंगे, ये आ जाएंगे। तो ऐसा क्या घटनाएं होती हैं कि जो आपका ये टाइम है यहीं से क्यों स्टार्ट हुआ है? टाइम नहीं होता है दोस्त, घटनाएं होती, घटनाओं से आपका इतिहास क्या होता है, याद किया जाता है। तो 725 में क्या होगा, अटैक होगा। उसके बाद ये अटैक की जो सीरीज होगी, जो श्रृंखला होगी, चलेगी कब तक, 1205 तक चलेगी। और अटैक करते करते बाद में 1205 में या किसकी स्थापना होगी, आपकी गुलाम वंश की स्थापना होगी। कब, 1206 में। जब गुलाम वंश की स्थापना के बाद 1206 से और 1526 तक ये चलेगा क्या आपका, दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत इल्तुतमिश, ठीक है, ये चलेगा दिल्ली सल्तनत। और इसके बाद आपका आएंगे क्या, मुगल्स आएंगे, मुगल्स के बाद आपका ब्रिटिशर्स आएंगे, वो आपको थोड़ा बहुत पता ही होगा। हम करेंगे इसको इस तरीके से, ठीक। तो दो पार्ट हैं इसके, पहला आपका अर्ली मिडिवल आता है, दूसरा आता है आपका लेटर मिडिवल। कोई सवाल यहाँ पे, कोई दिक्कत? जितने भी दोस्त हैं, जितने लोग क्लास नहीं कर रहे हैं, कर लीजिए, कंटिन्यू क्लास करिए मेरे भाई, छूट जाएगा तो फिर समझ में दोबारा नहीं आएगा, ठीक। लूसेंट में 650 से 1206 लिखा है, आप 10 किताब में पढ़ोगे, तीन चार आपको जो डेटा आते हैं वो थोड़े बहुत आगे पीछे मिलेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया सोनिया, बनाते रहिए, फायदा आपको मिलेगा, गारंटीड है। आपको पता लगेगा कब, एग्जाम के बाद, कि जो मैं बोलता हूं कि नोट्स बना के रखिए आपके लिए फायदेमंद है या नुकसान का है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। फिर आपकी बात करते हैं राजपूत की। राजपूत की बात करें अगर, तो राजपूत आपके दो टाइप के होते हैं। दो कौन होते हैं राजपूत आपके?
जो इतिहास बोलता है, एक होता है सूर्यवंशी, एक होते हैं चंद्रवंशी। तो सूर्यवंशी कौन से होते हैं? जो भगवान राम, इनके जो जो बोले जाते हैं वंशज या इनके जो बोले जाते हैं बाद की पीढ़ी, वो बोले जाते हैं सूर्यवंशी। और जो भगवान कृष्ण है उधर वाले साइड के बोले जाते हैं क्या? चंद्रवंशी। एक और बीच में निकल आकर आता है, एक थ्योरी और निकल के आती है, अग्निकुल, अग्निकुल थ्योरी या अग्निकुल सिद्धांत। इसमें माना जाता है कि जो अग्निकुल के जो पूर्वज थे वो कहां रहते थे? माउंट आबू, माउंट आबू। और यहां पे आपका जो बुद्धिज्म था वो बिल्कुल से यहां पे नहीं था। ठीक है, ये आपके राजपूत के बारे में तीन थ्योरी है, जो तीन कॉन्सेप्ट हैं, चंद्रवंशी, सूर्यवंशी और एक आते हैं आपके अग्निकुल वाले। क्लियर है ये चीज? और यही क्या था कि उनके घमंड का या उनकी कुछ ईगो का कह लीजिए या उनका प्रतिष्ठा या उसका कह लीजिए, उसका क्या बना, कारण बना। क्लियर है ये चीज? आगे बढ़ते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो कई सारी जो नियरली करीब 36 राजपूत क्लैन थी, 36 राजपूत क्लैन, जैसे क्लैन होती थी ना महाजनपद जनपद में, वैसे कितनी थी? 36। ठीक है, 36 क्लैन थी। लेकिन जो इंपॉर्टेंट आपके माने जाते हैं वो आपका 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 हो गए आपके। ये क्या माने जाते हैं? थोड़े इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। क्लियर? ठीक, तो पहले आते हैं क्या, जो बंगाल के थे कौन? पाल, पालाज बोलते हैं, जो पाल हो गया आपका, बंगाल के पाल हो गए। फिर आपके जो चौहान आते हैं, चौहान किस एरिया से आते हैं? चौहान आते हैं आपके दिल्ली और अजमेर वाला एरिया, दिल्ली और अजमेर वाले एरिया से आते हैं कौन? जो चौहान होते हैं। फिर आपका राठौर आते हैं, राठौर किस एरिया से आते हैं? कन्नौज। ठीक है, फिर आपके आते हैं गुहिल, गुहिलाज और सिसोदिया जो आते हैं, ये आपके कहां से आते हैं? मेवाड़ की तरफ से आते हैं। फिर बात करें चंदेल की, चंदेलाज और जो वो कहां के हैं? चंदेल वगैरह, चंदेल बुंदेल, चंदेल बुंदेल, चंदेल कहां के हैं आपके? बुंदेलखंड के। ठीक है, और आपके जो परमार हैं वो कहां के हैं? वो भी कहां के हैं? मालवा के हैं। और जो सेन वंश है आपका वो कहां के है? बंगाल का है। और सोलंकी आपके हैं गुजरात के। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके जो राजपूत क्लैन है उनके बारे में ये बताया गया। क्लियर है ये चीज? अब आपके लिए होमवर्क दे रहा हूं, देखो सिंपल सी बात है, थोड़ा होमवर्क करोगे साथ साथ तो मजा आएगा आप लोगों को। होमवर्क आपका ये है कि जो आपका सवाल आते भी हैं एक दो होमवर्क आपका ये दे रहा हूं कि आपको PDF मिली जाएगी इसमें, और PDF में जितने भी ये जो डायनेस्टी लिखी है या जो क्लैन लिखी है राजपूत क्लैन, इनके जो फाउंडर हैं, फाउंडर कौन कौन है ये आपको लिखना है, सिर्फ फाउंडर और कुछ नहीं, डिटेल में नहीं जाना है, सिर्फ और सिर्फ क्या लिखिएगा, फाउंडर लिखिएगा। और कौन कौन करेगा मैं पूछूंगा सबसे, कौन कौन किसने किसने किया है चीज।
ठीक है, चलो आगे बढ़े। ठीक, कई लोगों को पता नहीं चल रहा है कि मैराथन शिफ्ट हो गया है। दोस्त मेरे भाई, जो पांच बजे वाला मैराथन था वो साढ़े आठ से शिफ्ट हो गया है और सुबह आपकी एक क्लास और चल रही है जीडी की, जिसमें मैं आपको ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं, भूगोल, तो वो भी आप कर सकते हो। जो लोग दोनों क्लासें कर रहे होंगे उनको क्या हो जाएगा, फायदा निश्चित होगा, क्योंकि दो बार आपका रिवीजन हो जाएगा। क्लियर, यहाँ पे क्लियर हुआ। ये आप होमवर्क अपना नोट कर लीजिए। ऐसे पढ़िए जैसे आप एक ऑफलाइन कोचिंग में पढ़ रहे हैं, आप वहां पे बीस हजार, तीस हजार, पच्चीस हजार रुपया देके पढ़ रहे हैं, जो होमवर्क मिल रहा है वो कर रहे हैं, उस तरीके से आप क्या करिए, अपनी पढ़ाई करिए। ठीक है, क्लियर। अब आगे देखते हैं, आगे बात आती है किसकी, पाल डायनेस्टी की। तो पाल डायनेस्टी जो पाल वंश आपका आता है, पाल कौन से पाल, ये जो पाल आपके आते हैं कौन से, बंगाल वाले। ये जो पाल हैं ये भी क्या थे आपके, राजपूत थे। इनमें से आपका जो दो आपके जो शासक आते हैं इन पे आपका सवाल जो है वो है बनता है। ठीक है, वो सवाल क्या बनता है कि जो गोपाल डायनेस्टी थे इसके फाउंडर कौन थे, गोपाल। सवाल तीन चार बार आपका घुमा घुमा के पूछा गया है कि पाल डायनेस्टी के जो फाउंडर हैं वो कौन है आपके, गोपाल हैं। और जो कौन से एरिया में थे ये, बंगाल वाले एरिया में थे। ठीक है, और इन्होंने क्या किया कि जो मगध था, अपना जो शासन था वो कहां तक विस्तार किया, मगध तक। अब देखो यार, मैं जो आपसे बात बोल रहा था ना कि जो क्लास की कंटिन्यूटी रखोगे पहुंच पाओगे, मैंने बोल दिया कि आप मगध, जिन लोगों ने पूरी क्लास मेरी करी होगी जनपद महाजनपद पिछली वाली, वो मगध जान के उनके दिमाग में आ गया होगा कि मगध वाला एरिया कौन सा है। ठीक है, मगध वाला। फिर आपका आते हैं दूसरे आपके जो थे धर्मपाल, इनके पुत्र थे किसके, गोपाल के पुत्र थे धर्मपाल। और धर्मपाल ने बंगाल, आपका बिहार वाला एरिया और कन्नौज वाला एरिया क्या किया था, ये कब्जा किया था। कितने बीच में इन्होंने क्या करा था, अपना फैला लिया था। फिर उन्होंने जो प्रतिहार थे ना, जिन्होंने प्रतिहार, उनको भी क्या किया, हराया। तो सवाल आपसे बनेगा प्रतिहारों को किसने हराया। ठीक है, प्रतिहार। बात कम करिए, अब आप लोग बात कर रहे हैं बहुत ज्यादा, बात कर लीजिएगा, मैं पांच मिनट दूंगा आप लोगों को बात करने का, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, प्रतिहार। दूसरी बार ये वही धर्मपाल हैं जिन्होंने क्या किया, जो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी है, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी क्या करा, इसकी स्थापना करवाई और नालंदा विश्वविद्यालय का भी क्या करवाया इन्होंने, रिन्यू करवाया, इसको दोबारा से क्या करा, उसको बनवाया धर्मपाल। तो अब सवाल आपसे यहां से बनेगा कि विक्रमशिला यूनिवर्सिटी का शिलान्यास या विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को किसने बनवाया, तो आपका क्या हो जाएगा ये धर्मपाल। क्लियर ये चीज। बाकी आप क्या करिएगा, यहां पे जितनी भी डायनेस्टी लिखी हुई है, होमवर्क है आपका, फाउंडर क्या कर लीजिएगा, इनके लिख लीजिएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। सवाल आपसे ये आता है, एक से एक दो सवाल इसी टाइप के आते हैं राजपूत डायनेस्टी से कि who among the following dynasty known for the temples of Khajuraho, Khajuraho के टेम्पल्स के मंदिरों के लिए किसे जाना जाता है, शाही वंश, गढ़वाल वंश, परमार वंश या चंदेला वंश।
ठीक है, लोग अभी पूछ रहे हैं प्रतिहार कहां से थे, प्रतिहार, प्रतिहार राष्ट्रकूट, इसका आंसर बताइए कौन जाना जाता है? आंसर आ रहा है चंदेल, चंदेल डी आंसर आ रहा है, डी आंसर आ रहा है सब लोगों का, डी आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया, चंदेल। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया इसका? जब इतने लोग दे रहे हैं तो आंसर क्या हो गया? चंदेल डायनेस्टी। ठीक है, आगे बढ़े। अगला सवाल आता है कि who among the following wing Rajput ruler built a temple and installed his own image to be worship. निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक ने मंदिर बनवाया और पूजा करने के लिए अपनी स्वयं की छवि स्थापित की? मतलब सोच रहे हो कितना ज्यादा वो था कि अपनी ही मूर्ति मंदिर में स्थापित करवा ली। मतलब यही माना कि मैं ही क्या हूं भगवान, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही क्या हूं ब्रह्म हूं। PDF आपको मिल जाएगा स्टडी टेलीग्राम जो चैनल आपका था टेलीग्राम, स्टडी टेलीग्राम पे चैनल पे आपको क्या स्टडी लैब उस पर मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे आपको PDF। ठीक, किसने आपकी छवि स्थापित की? लतिंग देव, अजय सिंह, प्रद्युमन देव या राव बिका? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? लतिंग देव। इन्होंने क्या की, यहां पे अपनी मंदिर में मूर्ति स्थापित की। सुना जा, कहा जाता है कि बहुत ही ज्यादा आपका जो एक तरीका से होता है ना, इगोइस्ट होते हैं, इगोइस्ट राजा था। ठीक है, आगे बढ़े। अब बात करते हैं किसकी, जहां से मिडेवल आपकी स्टार्ट होती है। ठीक है, मिडेवल मैं बोल रहा हूं राजपूत से आप उठा के देखें, राजपूत से ज्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आते हैं, क्योंकि यार सिंपल सी बात है, जीएस का सिलेबस बहुत बड़ा है, 40 सवाल आने, 40 में से 20 आपके आने हैं, तो राजपूत एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यही आपको दिखाता है क्या पढ़ना है आपको, क्या छोड़ना है। अब जो सवाल आपके आएंगे, सवाल यहां से आएंगे आपके कि 712 एडी से लेके फिर आपका 1200 एडी तक क्या हुआ यहां पे। तो सिंपल सी बात है, तीन लोग बहुत याद किए जाते हैं इतिहास में, मोहम्मद बिन कासिम, गौरी और गजनबी। रीजन क्या है इसका कि जो अटैक हुए आपके उस टाइम पे, हुआ क्या था, इंडिया था, इंडिया बहुत ज्यादा आपका क्या हो रहा था, फल फूल रहा था, उसको सोने की चिड़िया भी क्या कहा गया है, सोने की चिड़िया कहा गया है। तो बाद में क्या हुआ, अटैक्स हुए। अब अटैक्स कैसे होते थे, छोटे मोटे ऐसा नहीं होता था कि कोई घर लूट के चले गए, बहुत ही बड़ी मात्रा में क्या करते थे, क्षति पहुंचा के जाते थे, और यहां से क्या करके ले जाते थे, वो सोना चांदी चुरा के ले जाते थे, हीरे जेवरात। यानी यहां तक जो लेडीज होती है, जो औरतें होती है, वुमेन्स, उनको भी वो क्या किडनैप करके वो चुरा के क्या ले जाते थे, ले जाते थे। क्योंकि उस टाइम पे, ठीक है, जो कंडीशन थी, मैंने बोला कि आते आते आपका हजारवीं शताब्दी में आके जो आपकी कंडीशन वुमेन्स की खराब होना शुरू हुई कब, 600 बीसी के आसपास, 400 बीसी के आसपास, वो कंडीशन 1000 एडी में आके बहुत ही ज्यादा खराब हो जाएगी, बहुत ज्यादा।
ठीक है, तो उनको भी क्या माना जाता था, कोई बुरा मत मानेंगे, उनको भी एसेट समझते थे लोग, ठीक है, ये कंडीशन थी। तो युद्ध में जीती हुई क्या होता था, पुरुषों को मार देते थे, युद्ध लड़ते थे, महिलाओं पर कब्जा कर लेते थे, जो सोना चांदी होता था वो भी लूट लेते थे, सिंपल है चीज। तो जो पहला अटैक हुआ वो मोहम्मद बिन कासिम के टाइम में हुआ। मोहम्मद बिन कासिम ने किया कब, पहला अटैक, और एक अटैक किया इसने, ओनली एक, ठीक है, एक अटैक किया। अब क्या होता है कि जब 725 एडी की बात के आसपास की बात है, सुनिएगा ध्यान से एकदम कहानी जैसे, 725 एडी के पास ये ईरान जो सिंध के आसपास का एरिया था आपका, सिंध के आगे आपका ईरान, वहां से सिंध, वहां से था ये, ठीक है। और जो किंग दाहिर, किंग वहां पे कौन थे आपके उस टाइम पे, दाहिर थे। और जो उस टाइम पे खलीफा थे कौन थे आपके, खलीफा, जो खलीफा बट बाद में इंडिया में भी आएगा, खलीफा थे वो कौन, अल हजज। अल हजज यहां पे लिखा हुआ है, अल हजज। तो दो सवाल यहां से बनते हैं कि उस टाइम पे किंग कौन था, तो किंग कौन था आपका, दाहिर। हिंदी में भी लिख देता हूं, हिंदी वाले दोस्त मेरा बुरा मान जाएंगे, दाहिर, और यहां पे खलीफा अल हजज, ठीक, ये सिंपल सी बात, दो पॉइंट यहां से बनते हैं। तो अब जो उसके अटैक्स की जो बात मिलती है वो किसमें मिलती है आपकी, वो अटैक की बात मिलती है, बुक है कौन सी, चचनामा। सवाल आपसे यहां से बनेगा, सवाल जो आता भी है खासकर कि मोहम्मद बिन कासिम का जो अटैक है या उसके बारे में जो जानकारी मिलती है उस बुक का नाम क्या है, तो बुक का नाम है आपका चचनामा, नोट कर लीजिएगा, चचनामा, ठीक है। और ये अपने रूल में, अपने राज्य में जब वहां रूल करता था, जहां पे ये पहला आपका राजा था जिसने कौन सा आपका इस एरिया में जजिया क्या लगाया, जजिया कर लगाया। जजिया कर मतलब क्या होता था, जजिया जो कर लगता था, देखो सिंपल सी बात है, कोई मुस्लिम रूलर होता था, वहां पे मुस्लिम जनसंख्या होती थी, और क्या होती थी, हिंदू जनसंख्या भी होती थी। तो जजिया कर लगता था किस पे आपका, जो नॉन मुस्लिम होते थे संरक्षण पाने के लिए, नॉन मुस्लिम होते थे, नॉन मुस्लिम पे लगता था आपका जजिया कर, ठीक है, क्लियर है यहां पे पहली चीज। और यहां से पता है ये जो एरिया था आपका, यहां से सोना चांदी तो ले गया, साथ में आपका 600 वुमेन, 600 वुमेन भी ले, ले, ले गया यहां से। और इसने 600 वुमेन जो आपकी गिफ्ट की, वो गिफ्ट किसको की यहां पे, जो यहां के खलीफा थे, इनको क्या की उसने, गिफ्ट की दासियों के तौर पे, ठीक है। ये था आपका क्या, मोहम्मद बिन कासिम। अब सिंपल सी बात यह है कि जब वो 600-800 आदमी लेके जा सकता है तो सोचो सोना चांदी कितना लेके गया होगा। क्लियर? चलो यहां पे बात खत्म नहीं होती है। 725 एडी के बाद जो बात शुरू होती है, सबसे ज्यादा जो खतरनाक इंसान था वो कौन था आपका, मोहम्मद गजनबी। नाम सुना होगा आप लोगों ने बहुत बार, मोहम्मद गजनबी। इसने कुल मिला के भारत पे कितनी बार आक्रमण किया, 17 बार। सोचने वाली बात है यार, 17 बार आक्रमण किया। आप ये सोचो कि उस टाइम राजपूत वगैरह सब थे, सारी डायनेस्टी थी, तो 17 बार यार अटैक कैसे कर गया ये?
मतलब ऐसा तो ऐसा तो था नहीं कि इतनी बड़ी आर्मी लेके आता था कि लोग पूरे इंडिया वाले लोग मिलकर इनकी वो नहीं रोक पाते थे। सत्रह बार अटैक कर गया। तो लैक ऑफ यूनिटी जो मैं बोलता हूं ना, यही आपका है। यूनिटी की बहुत कमी थी। एक अटैक हो रहा है, दूसरा देख रहा है बढ़िया है मरने दो, होता है ना कुछ लोगों की आदत, ठीक है एक अटैक हो रहा है तो दूसरा बोलता है क्या इसको ठीक है चलने दो। तो ये आपकी क्या थी, दिक्कत थी। अब जो गजनी था कहां से, पहला सवाल, ये सवाल के फॉर्म में पढ़ा रहा हूं आपको शॉर्टकट में। पहला सवाल, गजनी था कहां से? गजनी था आपका कहां से? अफगानिस्तान से था। कहां से था आपका? अफगानिस्तान। और किसका बेटा था? सन ऑफ सुबुक्तगीन। दूसरा सवाल आपका बनता है कि आपका मोहम्मद गजनवी किसका बेटा था? तो सन ऑफ सुबुक्तगीन का बेटा था। फिर यार जैसे आप लोगों ने एक मूवी देखी है, मूवी का नाम था ऋतिक रोशन की मूवी थी, ऋतिक रोशन की मूवी और ऋषि कपूर की, अग्निपथ। अग्निपथ मूवी देखी है? अग्निपथ मूवी जिसने देखी होगी उसमें ऋषि कपूर था। ऋषि कपूर के दो बेटे थे, एक था इस्माइल नाम था, इस्माइल, एक और कोई नाम था उसका। एक क्या था आपका, ताकतवर था, था नहीं था, मतलब उसको दिमाग दिमाग था उसमें, लेकिन उतना नहीं था, लेकिन था। दूसरा क्या था, दिमाग से थोड़ा कम था। तो जो इस्माइल था यहाँ पे, जो गजनी का भाई जो था, गजनबी का भाई, वो कुछ इसी टाइप का था। तो उसे कोई राजपाट में कोई दिलचस्प वगैरह नहीं था। गजनबी थोड़ा क्या था आपका, ये खुरापाती दिमाग का था। सिंपल सी बात है, जब उसे पता चला, क्योंकि जो व्यापार है वो बहुत पहले से हो रहा है हड़प्पा में, उसके बाद भी क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा इंडिया फल फूल रहा है, एग्रीकल्चर एरिया, तो सुनेगा तो बंदर क्या किया उसने, अटैक करने का सोचा। अब अटैक उसने कब किया आपका, ये नौ सौ अट्ठानवे एडी में क्या बना, किंग बना। और नौ सौ अट्ठानवे एडी में किंग बना, और एक हज़ार एक से लेके एक हज़ार सत्ताईस तक छब्बीस साल तक उसने अटैक किया। कितनी बार? सत्रह बार। मतलब उसका राजपाट करने का एक ही मकसद था कि भारत पे क्या करना, अटैक करना। और जो सबसे इंपॉर्टेंट इसका जो अटैक माना जाता है, सबसे आपका जो खतरनाक ब्रूटल अटैक माना जाता है, वो माना जाता है कहां पे, सोमनाथ मंदिर। सोमनाथ मंदिर कब? एक हज़ार पच्चीस एडी में, एक हज़ार पच्चीस एडी। अब यहां से वो चोरी करके क्या ले गया, ये तो उसका एक अटैक है भाई, इसके अलावा उसके सोलह अटैक और हैं, ठीक है। यहां से वो देखो कि सात सौ मन, मन होता है, मन मतलब पहले क्या होता था, नापने की चीज होती थी, तो मन बराबर हुआ कितना, चालीस किलो। एक मन होता था चालीस किलो के बराबर, तो सात सौ मन क्या ले गया आपका, सोना लेके गया। सात सौ में जरा गुणा करो चालीस का, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस हजार किलो क्या ले गया, सोना ले गया। और चांदी कितनी लेके गया, बारह सौ मन, बात चौक अड़तालीस, अड़तालीस हजार किलो क्या लेके गया वो, चांदी लेके गया। क्लियर है ये चीज। अब जो इसका जो टेक्स्ट मिलता है, जो इसका जो पता चलता है कि क्या अटैक हुआ, जो आपका जो सोमनाथ पे भी अटैक हुआ। यह सब मिलता है आपका उस टाइम पे जो अलबरूनी, फर्रुखी, उतबी, सिस्तनी, फिरदौसी, ये आपका क्या थे उस टाइम पे, राइटर हुआ करते थे, लेखक हुआ करते थे उस टाइम पे। और जो किताबें उल हिंद, याद रखिएगा मैं इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि सवाल यहां से बार बार बना है, किताबें उल हिंद जो कि अलबरूनी की थी, इसमें इसका जो जिक्र मिलता है किसका, सोमनाथ मंदिर का, कि कई सारे गधे घोड़ों पे वो लाद के ले गया था इतना सोना। ठीक है, ठीक, चोर नहीं बोल सकते इसको, पहले टेंडेंसी ऐसी थी यार, चोर नहीं बोल सकते। चोर वो होता है जो बिना बताए चोरी करके ले जाता है। देखो चोरी और डकैती में क्या होता है, अंतर होता है। डकैत चोरी क्या होती है, चुपचाप ले गए चले गए, पता नहीं नहीं चला कौन चुरा के ले गया। डकैती क्या होती है, जो डकैत होते हैं बोल देते हैं कि इस गांव पे हमला करेंगे, उस गांव से क्या करते थे वो चोरी करके ले जाते थे और बोल के जाते थे इस तारीख में करेंगे। तो ये होती है आपकी डकैती और चोरी में डिफरेंस। तो ये एक तरीका से अटैक कर रहा था, ये खुला था ना सबके लिए, रोक पाते रोक लेते उसको, लेकिन आया वो अटैक करके गया। फिर आपका आता है इसके बाद, चलो ये दो तो ठीक थे, ये आता था लूटता था चला जाता था, लेकिन जो सबसे खुरापाती निकला, जो सबसे खुरापाती अटैकर था, जो सबसे खुरापाती कौन था, सबसे खुरापाती आपका था मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी, इसने क्या किया, पांचवी बार अटैक किया, लेकिन पांच बार में उसने बहुत बड़े बड़े युद्ध लड़े और बहुत बढ़िया तरीके से लड़े। ठीक, इतिहासकार वहां से बहुत कुछ सीखते हैं। तो पहला आपका जो सवाल बनता है यहां से, और हां एक चीज और कि आया अटैक किया, अटैक करने के बाद क्या हुआ, जो लूटा पोटा उसने, तो लूट के लोग क्या ले जाते थे, जब कॉइन्स होते थे, सिक्के चलते थे ना पहले, सोने चांदी के सिक्के चलते थे, उनसे क्या करता, कॉइन वगैरह ले जाता था। तो जब वो ले जाता था वहां से, तो उसने देखा वहां पे कि लक्ष्मी जी की फोटो लगी होती है उस पर, लक्ष्मी जी की फोटो, ठीक है, तो लक्ष्मी जी की फोटो लगी होती है, तो उसने क्या हुआ, कॉइन्स को देखा। अब उन कॉइन्स के चक्कर में उसने अपने यहाँ जो कॉइन्स चलाए उस पर लक्ष्मी जी की फोटो लगाई। याद रखिएगा, सवाल आपसे आएगा, ऐसा कौन सा पहला मुस्लिम शासक था जिसने अपने कॉइन्स पे जो सिक्के चलाए उस पर लक्ष्मी जी की फोटो लगाई। और वहां पे ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन आपका वहां पे अकबर भी होगा। अब लोग क्या बोलेंगे, अकबर हिंदू धर्म को मानता था, हिंदू धर्म को थोड़ा संरक्षण देता था। 90% लोग गलती क्या करते हैं, अकबर का लगा के चले जाते हैं। तो याद रखिएगा यहां पे इसलिए मैंने अलग से डाला हुआ है कि मोहम्मद गौरी जो सिक्के चलाए थे उसमें स्पेशली आपका लक्ष्मी जी की क्या लगाई थी, फोटो लगाई थी। पहली चीज क्लियर। और इसके जो पांच अटैक माने जाते हैं, या पांच अटैक नहीं, इसके पांच तो बैटल्स कहे जाते हैं, एक दो तीन चार पांच बैटल्स कहे जाते हैं, युद्ध कहे जाते हैं। ठीक, पहला जो आते हैं सब आते हैं, एक तरफ से आते हैं। पहला जो युद्ध हुआ आपका, जो मुल्तान, मुल्तान का सुल्तान किसे कहा जाता है, पढ़ा होगा आपने, क्रिकेटर, क्रिकेट में यूज होता है मुल्तान का सुल्तान, रावलपिंडी एक्सप्रेस, मुल्तान का सुल्तान, ये उधर वाला एरिया। तो 1175 में इसने अटैक किया। मुल्तान का जो सुल्तान थे आपके मुल्तान के मूल राज, मूल राज पर अटैक किया और जीत गया, बड़ी आसानी से जीता ये। फिर इसने आपका 75 के बाद देख रहे हो 3 साल का गैप लिया बस इसने अपनी सेना को रिस्टोर करने में। 3 साल के गैप के बाद इसने 1178 में अटैक किया माउंट आबू। माउंट आबू वही जगह जहां से आपका अग्निकुंड वाला, आपका अग्नि वाला जो राजपूतों को क्या मिलता है, जिक्र मिलता है, माउंट आबू। यहां के जो राजा थे आपके भीमदेव द्वितीय, भीमदेव द्वितीय से क्या हुआ, ये हार गया माउंट आबू पे, तो दूसरा हार गया। तीसरा जो उसने अटैक किया, तीसरा अटैक किया किस पे आपका, जो battle of Tarain, Prithviraj Chauhan, battle of Tarain. तो जब बैटल ऑफ तराइन पर अटैक किया 1191 में, फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन कब, 1191, ये क्या हुआ, इसमें हार गया। सेकेंड जो बैटल होता है आपका बैटल ऑफ तराइन द्वितीय। एक बात बताता हूं, कुछ लोग, मैंने पढ़ा था कहीं पे कि जब ये दूसरी बार जब अटैक करने आया तो क्या हुआ था कि पहली बार इन्होंने बड़ा गंदे तरीके से इसको हरा दिया, तो क्या हुए राजपूत क्या हुए अपना क्या हुए उसमें ओवर कॉन्फिडेंस में आ गए कि अब तो भैया इनको हरा ही देंगे। क्लियर। तो अब जब आया यहां पे दूसरा जब बैटल हुआ तो बैटल का टाइम में ये इसने क्या किया, जो गाय होती है इसे कहीं से पता लग गया ये लोग गाय पे हमला नहीं करते हैं, तो अपनी सेना के आगे क्या किया इसने, गाय लेके आया और गाय के पीछे अपने सैनिक लेके आया। अब जो ये लोग थे गाय को इतना मानते थे, इन्होंने क्या किया, उन पे हमला नहीं किया, या किया तो उतनी उस तरीके से अपनी जो रणनीति थी वो नहीं अपना पाए। तो यहां पे क्या हुआ, बैटल ऑफ तराइन में ये हारेंगे, कौन, चौहान साहब, और कौन जीतेगा, मोहम्मद गौरी। उसके बाद इसका जो पांचवा बैटल होता है वो किससे होगा आपका, बैटल ऑफ जयचंद बोलते हैं इसको, ठीक है, जयचंद के साथ। ये भी क्या होगा, ये जीत जाएगा। तो कुल मिला के 5 इसने अटैक किए, 5 मैचों की सीरीज थी, उसमें से ये 3 जीता, 2 हारा। अब सवाल आपके कौन से बनते हैं यहां से, यहां से सवाल बनेंगे आपके आठ, आठ सवाल। पहला सवाल, मोहम्मद गौरी ने कितनी बार अटैक किया भारत पे, 5 अटैक। दूसरा सवाल ये बंदे देंगे, इनमें से 4 को युद्ध दे देंगे या इसमें से एक कोई 3 दे देंगे जीते वाले, एक दे देंगे हारा वाला, कि कौन सा ऐसा युद्ध था जो आपका मोहम्मद गौरी वहां से हार गया। क्लियर पॉइंट ये बन गया आपका। फिर आपका दे देंगे कि बैटल ऑफ तराइन और बैटल ऑफ तराइन 2 ये कब हुए, कौन जीता कौन हारा, ये आपके सवाल यहां से बन जाते हैं। ठीक है, हाँ गौरी बहुत चालाक था, चालाकी था भाई तभी तो जीता। सच बता रहे हैं, ये इतिहास में पढ़िएगा, आप सर्च करिएगा, वो गाय लेके आया सामने, गाय के पूरे पूरे झुंड, उनके पीछे पूरी सेना। राजपूतों ने अटैक नहीं किया क्योंकि उनको देवी मान के पूछते हैं। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। सवाल आपका एक आता है यहां से कि there was a war between Muhammad Ghori's army and Prithviraj Chauhan, in which place the second battle of Prithviraj Chauhan was defeated and his kingdom was captured. कौन सी जगह, डायरेक्टली सवाल आपका एग्जाम में आता है, जवाब दीजिएगा कि मोहम्मद गौरी की सेना और पृथ्वीराज चौहान के बीच 2 बार युद्ध हुआ, जिसमें दूसरी लड़ाई पृथ्वीराज चौहान हार गए और उनके राज्य पर कब्जा कर लिया गया। Good evening, good evening Manish, answer दीजिए इसका।
डी आंसर दे रहे हैं, बैटल ऑफ तराइन, बहुत बढ़िया। ग्यारह सौ इक्यानवे, याद रखिएगा जस्ट एक साल बाद ग्यारह सौ बानवे, battle of Tarain, battle of Tarain one और बैटल ऑफ तराइन टू, क्लियर। और यहीं से एक सवाल आपका बनता है, क्या सवाल आपका एक और बनता है, देखो पता है क्या किया था इसने, पृथ्वीराज चौहान को भरे दरबार में या उनकी इतनी दुर्दशा कर दी थी इस बंदे ने कि उनकी आंखें तक निकाल ली थी, आंखें तक निकाल ली थी, याद रखिएगा, इतना क्रूर था ये, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अगला सवाल देखो, Kitab ul Hind, a book that mentions the history of India is written by. Kitab ul Hind, यह सवाल आपका एसएससी सीजीएल में आ चुका है, यह सवाल आपका 2011 के आसपास आपका यूपीएसआई में आ चुका है, यह सवाल आपका सीएचएसएल में पूछा जा चुका है, यह सवाल आपका आरआरबी एनटीपीसी में भी पूछा जा चुका है कि किताब, अब ये तो नहीं पूछेंगे सीधे सीधे कि मोहम्मद गजनवी ने कौन सा मंदिर था जिस पर अटैक किया, लो भैया लड्डू सवाल एकदम सारनाथ मंदिर, अब उससे रिलेटेड को पूछेंगे ना यहाँ पे। तो किताब उल हिंद एक किताब जो भारत के इतिहास का उल्लेख करती है, किसके द्वारा लिखी गई है? अभी जस्ट एक स्लाइड पहले हमने क्या किया था, इसका एक्सप्लेन किया था, ठीक। तो इसका आंसर है क्या आपका, अल ब्रूनी, अल ब्रूनी किताबुल हिंद, जिसमें आपका जो सारनाथ अटैक है या जो आपके गजनबी का अटैक है उनके अटैक के बारे में पता चलता है। क्लियर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया यार, यही तो चाहिए यार, यही आंसर चाहिए आप लोगों से, जो गजब के आंसर दे रहे हो यार, दिल खुश कर दो, दिल खुश हो जाता है सही में, मतलब ऐसा लगता है कि पढ़ाना क्या होगा, सफल हो गया जो आंसर आते हैं आप लोगों के, बढ़िया बढ़िया। चलो यार अगला सवाल, अगला सवाल आपसे आता है, यहीं से पूछा जाता है कि which of the following is the correct sequence of Delhi Sultanate. अब बात शुरू हो जाएगी किसकी, दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत लिख देता हूं एक बार, ध्यान से देखिएगा पूरी कहानी जैसे है, और यहीं से सवाल आपका घुमा के पूछता है, चाहे वो पीसीएस हो, चाहे यूपीएसआई हो, चाहे कहीं से हो, दिल्ली सल्तनत से आपके सवाल आते हैं। चार वास चौबीस गंज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान। चौहान ये लिखा है, किसने लिखा है आपका, सावन चौहान ने लिखा है। इसके पीछे कहानी ये थी कि जब उनकी आंखें निकाल दी गई थी इनकी, तो बाद में उनका क्या हुआ, उनको दरबार में पेश किया गया था, उन्होंने इच्छा थी कि कोई कवि थे या, ठीक है, मैं अगर सही बोल रहा हूं, तो उन्होंने बाद में क्या हुआ था, सपोर्ट के लिए उनसे एक बाण चलाया था उन्होंने, तो ये जो उन्होंने लिखा हुआ चार बीस चौबीस गंज, ये बोल के उन्होंने क्या दिया था, लोकेशन दी थी कि वो आपका जो गौरी सिंहासन बैठा हुआ है वो कहां बैठा हुआ है, और थोड़ा सा ही चूके थे वो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत की बात करें तो सिंपल सी बात है, लोग इसको याद रखते हैं या याद रखने का तरीका भी है, ठीक। तो सिंपल बात देखो, देखते हैं, इससे पहले ये देख लेते हैं कि दिल्ली सल्तनत आपकी, दिल्ली सल्तनत आपकी 1206 से आपका 1526 एडी तक चलेगी दिल्ली सल्तनत, जिसमें पहली आएगी आपकी क्या, स्लेव यानी कि दास वंश, दूसरी आएगी क्या, खिलजी डायनेस्टी, तीसरी आएगी क्या आपकी? तुगलक। इसके बाद आएंगे कौन? सैयद। फिर आएंगे आपके क्या? लोधी। तो स्लेव डायनेस्टी आपकी 1206 से 1290, खिलजी आपका 1290 से 1320। राहुल यादव का सवाल है जो जॉब करें वो तैयारी कैसे करें, बताते हैं अभी। तुगलक क्या आएगी 1320 से 1414। अब देखो यहां पे क्या आता है ना, तुगलक डायनेस्टी कहीं कहीं पे लोग सवाल करेंगे अभी मुझसे कि सर यार या तो 1414 लिखा है, कहीं पे 1412 लिख के आएगा। तो जो 1412 में एक्चुअली खत्म हुआ था ये डायनेस्टी, लेकिन ये जो शुरू हुई थी वो 14 में शुरू हुई थी। तो दो साल का जो गैप है उसको कवर करने के लिए यहां पे कई बुक्स में 1414 भी लिखते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आपका देखते हैं सैयद। सैयद आपके 1414 से 1450 आते हैं। फिर आपका आता है लोधी 1451 से 1526। तो कोई कई सारी इसको याद करने की ट्रिक है, कई सारे लोग याद करते हैं इसको। तो सिंपल इसका क्या है, गुड़ खा तसला। तसले में समझते हैं, तसला मतलब टोकरी होती है जो गांव में चलता है, स्टील का तसला होता है, तसले में, ये आप याद कर लो। गु से हो गया आपका दास या आपका गुलाम वंश भी बोलते हैं इसको, गुलाम वंश। खा से हो गया आपका क्या, खिलजी वंश। ता से हो गया क्या आपका तुगलक वंश। सा से हो गया क्या आपका सैयद वंश। ला से हो गया लोधी और मा से हो गया क्या आपका मुगल वंश। क्लियर ये चीज याद रहेगा, ठीक है। चलो क्लियर है मेरे भाई, कोई डाउट यहां पे, कोई सवाल? गुड़ खा तसले में, हाँ भाई यही है। गुड़ मतलब गुड़ होता है ना, जो जैगरी बोलते हैं, जैगरी गुड़, गुड़ खा तसले में, याद कर लेना इसको, ठीक है। चलो बढ़े आगे। अब सिंपल है, एक एक डायनेस्टी हम लोग पढ़ेंगे, इसको देखेंगे इन्होंने कैसा क्या यहां पे किया। अब यहां पे सवाल आता है आपका, देखो इसको देख लेते हैं। ये आपका आता है, ये सवाल था आपका आपका कि आपको इसमें दिल्ली सुल्तनत के आपका करेक्ट सीक्वेंस में लगाना है। तो आपको याद है क्या, गुड़ खा तसले में, तो क्या हो गया, पहले आपका गुलाम आएगा। अब गुलाम वाला देख लो पहले किसमें किसमें है, तो इसमें भी गुलाम है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो ये वाला क्या हो गया, कट हो गया। फिर कौन सा आएगा आपका, खा से क्या आएगा, खिलजी आएगा, ठीक है। तो खा से खिलजी हो गया, तो ये भी आपके क्या हो जाएंगे, इसके बाद तुगलक आ रहा है तो ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, तो आंसर बचेगा क्या आपका, बी। करेक्ट है चीज, ठीक है। ये सवाल बार बार मेरे पास घूम के आ रहा है, चलो मैं बता ही देता हूं, आज बहुत बार आ चुका है कि जॉब के साथ तैयारी कैसे करें। बहुत बार बहुत लोग पूछेंगे जॉब के साथ। सिंपल सी बात है यार, जॉब करते हो तो हो सकता है आपकी दो जॉब हो सकती है, आपकी एक डे शिफ्ट हो सकती है और नाइट शिफ्ट हो सकती है। और जॉब कोई भी हो आपकी आठ घंटे या नौ घंटे की होगी मैक्सिमम।
आठ घंटा या नौ घंटे की होगी जॉब आपकी, क्लियर। या जॉब कर रहे हैं या स्कूल कर रहे हैं या कॉलेज कर रहे हैं, ठीक है। और ये आपका जो होगा नाइट होगा, इसमें भी आपका आठ नौ घंटे का होगा। समस्या यहां पे नहीं कि आप जॉब जो आठ नौ घंटे की कर रहे हैं उसमें क्या हो रहा है, समस्या ये है मेरे मित्र कि जो पंद्रह घंटा और आपके बचे उसमें आप क्या कर रहे हो। उसमें हम कर क्या रहे हैं, उसमें हम फोन चला रहे हैं, उसमें हम खाना बना रहे हैं, बाहर अगर हॉस्टल लेकर रह रहे हैं तो उसमें हम गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से बातें कर रहे हैं, घर वालों से एक घंटा बात कर रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, कोई भी नई सीरीज आती है वो कर रहे हैं। तो ये हम क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। अब मान लीजिए अगर जॉब कर रहे हैं तो सबसे पहले बात जो खाना बनाने का सीन है या जो खाना वगैरह बनाते हैं, खाने वगैरह में टाइम वेस्ट करते हैं, उसको नील कर दीजिए। खाना लगवा लीजिए या आपके मेड लगवा लीजिए, वहां से आपका आधा घंटा यहां पे खाना खाइए, दो तीन घंटा में निपटा दीजिए। चार घंटा आप आसानी से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, चार से पांच घंटा, चार घंटे, छह घंटा सोएंगे ना, चार घंटा आराम से निकाल लेंगे आप, किसके लिए, पढ़ने के लिए। और उन्हीं आपके चार घंटे में आपका क्या डेली पढ़ोगे तो आराम से आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आपका आता है सवाल कि who was the founder of slave dynasty. Slave dynasty का फाउंडर आपका कौन था? तो जो आपकी जो स्लेव डायनेस्टी आती है, पहले आपका आएगा गुलाम वंश आएगा, गुलाम वंश। तो स्लेव डायनेस्टी आपकी शुरुआत होगी कब, 1206 से, और कब तक चलेगी ये, 1290 तक चलेगी। और इसके जो फाउंडर है वो कौन है, कुतुबुद्दीन ऐबक। लेकिन जो रियल फाउंडर है वो कौन है आपके, इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को मानते हैं क्या इसका फाउंडर, ठीक है। बाद में दास वंश इसलिए बोलते हैं इसको या गुलाम वंश इसलिए बोलते हैं कि जब ये अटैकर्स आते थे या अटैक करते थे उसके बाद क्या होता है कि गुलाम होते थे, दास प्रथा चलती थी, गुलाम वंश चलता था। तो अपने जो गुलाम होते थे, उनको जो दास होते थे, उनको क्या करते थे, वहीं पे छोड़ जाते थे। तो जिनको छोड़ के गए थे वो वो क्या थे, ये गुलाम थे, उनके सेना में थे, बहुत ज्यादा प्रिय थे, लेकिन क्या थे, ये गुलाम थे, और इन्हीं के भरोसे यहां पे ये छोड़ के चले गए। तो इनने क्या किया, इनको अपना गुलाम जो है, जो इनने अब कभी अपने आप को सुल्तान माना ही नहीं, क्या माना अभी कभी अपने आप को हमेशा गुलाम माना। और इन्हीं के टाइम पे चलेगा आपका क्या, जीतल और टंका। जीतल और टंका आपके जो दो सिक्के हैं, इनकी शुरुआत कौन करेगा आपका, गुलाम वंश में, ठीक है। तो आपका जीतल हो गया आपका कॉपर का, और टंका हो गया क्या इसका, सिल्वर का, ठीक है, क्लियर है ये चीज, ठीक है। दूसरी बात फिर आपका आता है कि फर्स्ट सुल्तान ऑफ दिल्ली सल्तनत, ये आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। तो जो मोहम्मद गौरी था, मोहम्मद गौरी के क्या थे, ये कमांडर थे।
कमांडर भी थे या गुलाम थे, तो इसलिए बोला जाता है क्या ये गुलाम वंश, ठीक है। कहां से? सुल्तान गढ़ी से आते थे गुलाम वंश। तो इन्होंने कभी सुल्तान के ना तो पदवी धारण की और अपने आप को क्या माना, हमेशा गुलाम ही माना, ठीक है। तो यहां से गुलाम वंश की शुरुआत होती है। और इन्होंने जो बनवाई आपकी जो पहली मॉस्क्यू थी, पहली मस्जिद कहां पे आपकी कुब्बतुल इस्लाम, कुब्बतुल इस्लाम बनवाई कहां पे इन्होंने? दिल्ली में बनवाई, ठीक है, दिल्ली में। फिर आपका आता है अढ़ाई दिन का झोपड़ा, यह सवाल आपका आता है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा आपका अजमेर में है, यह भी किसने बनवाया आपका? ऐबक ने बनवाया, ठीक है। और इनको जो दो आपके जो नाम से जाना जाता था, पहला आपका था मलिक सिपह सलार या आपका लाल बख्श, दो नाम। दो चीजें हुई थी कि कुतुबुद्दीन जो ऐबक थे, पहली बात ऐसा कौन सा शासक था, एसएससी बार बार पूछता है कि चौगान खोलते हुए जिसकी मृत्यु हो गई। चौगान, चौगान एक ऐसा गेम होता था जो घोड़े पर खेलते थे, तो घोड़े से गिर के क्या हो गई, इनकी मृत्यु हो गई चौगान खेलते हुए, कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक, पहली बात। दूसरा आपका इन्होंने जो निर्माण करवाया किसका आपका कुतुब मीनार। कुतुब मीनार में मेरे दोस्त कुल मिला के पांच बिल्डिंग, पांच मंजिल है, एक मंजिल, दो मंजिल, तीन मंजिल, चार मंजिल और पांच मंजिल। इसमें जो आपके तीन शासक हैं, तीन शासक आपके घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, ठीक है, ठीक। पहला आपका आता है कि निर्माण किसने करवाया, स्टार्ट किसने करवाया, तो होगा क्या आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। फिर आपका आएगा कि आगे इसको शुरू मतलब खत्म किसने करवाया एक तरीके से, तो आपका आएगा बाद में इल्तुतमिश। इल्तुतमिश रियल पूछेगा तो कुतुबुद्दीन ऐबक लगाएगा अगर एग्जाम पूछता है तो, ठीक है, इल्तुतमिश ने करवाया। बाद में क्या हुआ, जो आखिरी मंजिल बनी थी उसमें क्या हुआ, बाद में बिजली गिर गई, या बाद में आखिरी में बनवाएगी, रिपेयर करवाएगी, वो बाद में करवाएंगे आपके सूरी, शेरशाह सूरी, ठीक है, ये आपकी बात हो गई। आगे बढ़े, ठीक, इसके बाद आपका आता है इल्तुतमिश के बाद इल्तुतमिश की बेटी आती है कौन आपकी, रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान पहली महिला मुस्लिम शासक, पहली महिला शासक ये भी नहीं, पहली मुस्लिम महिला शासक बोली जाती है। उस टाइम पे बहुत ही ज्यादा आपका हिम्मत का काम था उस टाइम पे सुल्तान बनना। दूसरी बात, इन्होंने पहली और आखिरी, इसीलिए पहली और आखिरी मुस्लिम रूलर है रजिया सुल्तान। नेक्स्ट चीज इन्होंने क्या किया, पर्दा प्रथा को क्या किया, एकदम से एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। और जो उन्होंने शुरू किया वो क्या किया, कुबा और कुल्हा, कुबा और कुल्हा मतलब टोपी और जैकेट, कोट पहनते थे, ठीक है, ये चीज। और इन्होंने सिक्के चलाए, कुछ सिक्के क्या चलाए, जैसे अभी सिक्के क्या चलाए, न्याय की रानी, इल्तुतमिश की बेटी, दिल्ली दिल्ली सल्तनत की महारानी, इस तरीके क्या चलाए इन्होंने, सिक्के चलाए। क्लियर है। फिर आपका आता है बलबन। इसके बाद बलबन ने ही क्या चलाए, बलबनी कॉइन बलबन ने चलाए। और जो नवरोज फेस्टिवल, याद रखिएगा नवरोज फेस्टिवल, जिसको बाद में औरंगजेब क्या करेगा, बंद करवाएगा। नवजो नवरोज फेस्टिवल किसने शुरू करवाया आपका? बलबन ने शुरू करवाया नवरोज फेस्टिवल। सेकेंड चीज जो आपका आता है सिजदा, सिजदा एंड पैबोज, मतलब आओ एकदम से महाराज को एकदम सर झुका के क्या करो, प्रणाम करो, ठीक है, सजदा, सजदा करो मैं तेरा सजदा, वो वाला, मतलब एकदम से समर्पित पूरा। इसकी जो स्टार्टिंग करवाई किसने करवाई है? बलबन ने करवाई, सिजदा एंड पैबोज। यहां तो कोई डाउट है? ठीक है। अब यहां पे जो गुलाम वंश से शासक तो आते हैं किसने? कुतुब मीनार से। कुतुब मीनार से आपके क्वेश्चन आते हैं और आपके सवाल आते हैं कहां से? आपके सवाल आते हैं रजिया सुल्तान से। फिर आपसे पूछा जाता है कि रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? सिंपल सी बात है, कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके बाद इल्तुतमिश, इल्तुतमिश की बेटी थी कौन थी? रजिया सुल्तान। किसकी बेटी थी? रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी आंसर हो जाएगा आपका इल्तुतमिश। अगला सवाल देखें, अगला आता है कि दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासक रजिया सुल्तान किस राजवंश से संबंधित थी? सिंपल सा, अभी देखो क्या लग रहा होगा, आसान लग रहा होगा। दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासक रजिया सुल्तान किस राजवंश से संबंधित थी? आपकी खिलजी डायनेस्टी, लोधी डायनेस्टी, आपका मुगल डायनेस्टी और स्लेव डायनेस्टी। तो ये जो ताल्लुक रखती थी किससे रखती थी आपका? स्लेव डायनेस्टी या आपका गुलाम वंश। क्लियर ये चीज? चलो एक सवाल और देखते हैं इस पे। Who was the only female ruler of Delhi Sultanate? Delhi सल्तनत की एकमात्र महिला शासक कौन थी? ये सवाल घुमा घुमा के, ये वो सवाल हैं जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं, एक ही पॉइंट पे आपका घुमा घुमा के कई बार सवाल पूछते हैं। दिल्ली सल्तनत की एकमात्र महिला शासक कौन थी? चांद बीबी, नूरजहां, रजिया सुल्तान या मुमताज महल। चारों फेमस नाम है, चांद बीबी, नूरजहां, रजिया सुल्तान और मुमताज महल, चारों फेमस नाम। तो चांद बीबी वो थी जिन्होंने क्या किया था, <coughs> मुगलों से, मुगलों के विरुद्ध क्या हुई थी, खड़ी हुई थी। जैसे रानी जो आपकी जो थी ना झांसी की रानी, उन्होंने जैसे आपकी रक्षा की थी अपने क्षेत्र की, उसी तरीके से चांद बीबी ने भी क्या थी, अपनी रक्षा की थी। नूरजहां, ठीक है, नूरजहां बात करेंगे कब, हम जब पढ़ेंगे क्या, मुगल पीरियड। मुमताज महल, तो कौन बचता है आपका, बाद में बचता है Razia Sultan. Clear. Nowruz festival, Nowruz festival होता था जैसे आपका जो नवरोज फेस्टिवल, किसी ने बोला नवरोज फेस्टिवल, नवरोज होता क्या है? नवरोज फेस्टिवल जो होते हैं वो एक तरीके से जो पारसी लोग होते हैं, पारसियों का क्या होता है, नया वर्ष यानी कि न्यू ईयर होता है, जो कि 21 मार्च को क्या होता है, मनाया जाता है नवरोज फेस्टिवल। क्लियर। दूसरी बात, यहां पे जो आपका फालूदा होता है, फालूदा जो डिश होती है, फालूदा और सेवई जो आपका वो आता है, जो सूजी का हलवा आता है, मीठा वाला हलवा, हलवा और पराठा, ये आपका क्या होता है, यहाँ के फेमस आपका डिश होती है नौरोज में। तो ये हो गया आपका नौरोज के बारे में, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, Who was the first women ruler of Delhi? वही सवाल आ गया घूम के एक बार, ठीक है, वो बताया तो नवरोज फेस्टिवल क्या होता है, एक ईयर ऑनलाइन मेरे भाई बताया अभी। Who was the first women ruler of Delhi? Manikarnika, Rani Roopmati, Razia Sultana या चांद बीबी। तो याद रखिएगा पहली और आखिरी इकलौती, पहली आखिरी इकलौती जो महिला शासक थी दिल्ली की वो कौन थी? रजिया सुल्तान। क्लियर? हिंदी क्लास भी चलेगी इसके बाद, आपकी मैथ की क्लास भी चलेगी, एकदम चलेगी, ठीक है। एक सवाल आता है कि Qutubuddin declared himself Sultan of Delhi in the which year and started the rule of Das dynasty, या मुगल वंश इसने क्या किया, शुरुआत किया। कुतुबुद्दीन ने खुद को दिल्ली का सुल्तान घोषित कर दास राजवंश के शासन की शुरुआत की। कब की? तो जो आपका जो मिडेवल आपका शुरू होता है आपका बाद में सेकेंड फेज आपका दिल्ली सल्तनत जो शुरू होती है 1206 से शुरू होती है, कब तक जाएगी ये? 1526 तक। तो ऑब्वियस बात है कब शुरू करवाया इन्होंने, 1206 आएगा यहां पे आंसर। क्लियर है? ठीक है, एक सवाल और देखते हैं, आज का आखिरी सवाल देख लेते हैं। द पीरियड बिटवीन, किस सदी के बीच में, मतलब कौन से ईयर से कौन से ईयर तक जो माना जाता है दिल्ली सल्तनत माना जाता है। तो ये सवाल डायरेक्टली आपके बन जाते हैं यहां से। तो सिंपल सी बात है, मैं पहले ही आपका क्लास के स्टार्टिंग बताया 1206 से और आपका ये 1526 का जो टाइम है ये बोला जाता है कि आपका मुगल सॉरी <coughs> दिल्ली सल्तनत। क्लियर यहां पे? तो ये आपका आपने किसकी बात कर ली अभी, गुलाम वंश की बात कर ली। तो अब बचा क्या आपका गुलाम के बाद खिलजी बचा, तुगलक बचा, सैयद, लोधी और फिर आ जाएंगे किसका, मुगल डायनेस्टी पे। क्लियर है? चलो मैथ वाले सर आपके आ चुके हैं, अब मैथ वाले सर आपका स्टार्ट करेंगे इसके बाद। आइए सर। जी जी बच्चे आपका इंतजार कर रहे थे काफी टाइम से।
अच्छा।
मैं हटा रहा हूं। चलो यार टाटा बाय बाय, कल मिलते हैं सेम टाइम पे। कितने बजे? साढ़े आठ बजे, पूरा आपका जो दिल्ली सल्तनत के साथ। सर और पढ़ाइए।
हाँ। नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हिमांशु सिंह आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एक बार भैया सब लोग जय हिंद लिख दीजिएगा, फटाफट एक बार सब लोग जय हिंद लिख दीजिएगा, क्योंकि, क्योंकि आपकी अब मैथ की क्लास, स्पेशल मैथ की क्लास स्टार्ट हो गई है। क्या स्टार्ट हो गई है? मतलब है स्टार्ट होने वाली है। क्या मैथ का एक बेहतरीन सेशन बनाने के लिए आप लोग रेडी हो चुके हैं? बोलिए एक बार, क्या मैथ का आप लोग बेहतरीन सेशन बनाने के लिए रेडी हो चुके हैं? सभी लोग फटाफट फटाफट बोलिए।
और सेशन का आनंद उठाने के लिए एकदम रेडी हो जाइए। अपने दोस्तों को, अपने सभी दोस्तों को भैया बोल दीजिएगा कि हाँ आज का सेशन एकदम बेहतरीन करने के लिए रेडी हो चुके हैं। ठीक है, हम लोग क्या कर रहे थे, प्रॉफिट एंड लॉस को मेरे दोस्त पढ़ रहे थे और प्रॉफिट एंड लॉस में हम लोगों ने काफ़ी कुछ चीज़ों को कवर अप किया था। क्या काफ़ी कुछ चीज़ों को कवर अप किया था, उसमें हम लोगों ने पढ़ा कि कैसे परसेंट का जब गोलमेल होता है तो किस तरीके का और क्या सिचुएशन होता है, किस तरीके का और क्या सिचुएशन होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से उस चीज़ को समझने का प्रयास किया। ठीक है, आप भी समझ रहे होंगे कि भैया जब समझने का प्रयास किया तो बढ़िया तो होना ही चाहिए। चलिए एक बार सब लोग, एक बार सब लोग, हाँ तैयार हैं एकदम, तैयार हैं एकदम। अच्छा चलिए बढ़िया है, ओके। चलिए देखो, सबसे पहले आज हम बता दें महाशिवरात्रि है। इस पर्व पर हम सबसे पहला स्लाइड भगवान शिव के नाम, क्योंकि मैं प्रार्थना करता हूं कि भगवान शिव आप लोगों के लिए एक नया रास्ता खोलें जिस रास्ते पर आप सक्सेस हो जाएं। और वो रास्ता, वो रास्ता प्रोवाइड कहां पे कराया जा रहा है, समझिएगा, मेरा सेंस समझिएगा, वो रास्ता कहां पर प्रोवाइड कराया जा रहा है, लैब पर। कहां पर? लैब पर। तो मेरे प्यारे दोस्त इसको सपोर्ट करना बिल्कुल ना भूलें और एक बार बोल दें कि जय भोलेनाथ बाबा या हर हर बोले। चलिए भयंकर तरीके से एक बार भैया सब लोग बोल दीजिएगा, ठीक है। गजब पढ़ाते हैं सर, गजब पढ़ाते हैं, वाह बिल्कुल गजब और गजब पढ़ाएंगे, बस आप लोगों का साथ होना चाहिए। तांडव टेस्ट का क्या हुआ सर जी? सोनी जायसवाल जी, हाँ बिल्कुल आपने सही पूछा, ये क्वेश्चंस मैं बताने वाला था, अभी इस पर डिस्कस भी होगा, लेकिन हम चाहते हैं कि सबसे पहले सबसे पहले हम क्वेश्चंस की शुरुआत करें और क्वेश्चंस की शुरुआत के बाद अभी पता चलेगा कि क्या हुआ तांडव टेस्ट का, क्योंकि क्योंकि ये जो टेस्ट था वो भगवान शिवरात्रि, मतलब भगवान शिव ने स्वयं एकदम भयंकर तरीके से आप लोगों के लिए बनवाया था। किससे? मुझसे। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। 400 नींबुओं का मतलब है कि 400 आर्टिकल्स हैं और 320 बिक्री मूल्य, मतलब यहां पर लागत मूल्य है क्या? The cost of 400 limes in equal to the selling price of 320 limes. तो देखो यहां पे लेमन्स होना चाहिए, चलिए कोई बात नहीं। Accordingly what is the percentage profit of them, इस पर क्या लाभ होगा मेरे प्यारे दोस्त? जय महाकाल, जय महाकाल, जय महाकाल। 25% आना भी स्टार्ट हो गया, वाह दिव्या तिवारी जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सबसे पहला आंसर भी आ चुका है।
अच्छा वेट कर रहे थे आप, बिल्कुल टेंशन मत लो, बिल्कुल टेंशन ना लो, अभी आंसर बताओ। 25% आ गए देखिए मेरे बताने के पहले। चलिए अब रेडी हो जाइए। क्या इसमें यूनिक चीजें हैं, जिनका नहीं आया वो बिल्कुल एकदम ये जान लीजिएगा कि बिंदास रहें, अभी उनको भी आएगा वो भी बताएंगे। ध्यान दीजिएगा मेरी बात को। जैसे हम लोग क्या करते थे, हम लोग अभी तक जैसे हमें प्रॉफिट परसेंट जब ज्ञात करना होता था तो हम लोग क्या करते थे, यहां पे हमें करना होता था C I minus S I upon C I into hundred. मतलब है, मतलब है हम लोग क्या करते थे कि प्रॉफिट लॉस या प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट बराबर थोड़ा उल्टा हो जाता था। हम लोग क्या करते थे, हम लोग क्या करते थे, अच्छा थोड़ा सा यहां पे देखो ये एस आई मान लेना, ये सी आई होगा, ठीक है, ये एस आई और ये C I, S I minus C I upon C I into hundred करते थे। मतलब यहां होता था सीपी होगा भाई, सीपी होगा, थोड़ा सा थोड़ा सा मिसमैच हो रहा है, मिसमैच हो रहा है। SP minus CP upon CP into hundred होता था, मतलब selling price minus cost price upon cost price, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। तो क्या होता था, हम लोग ज्ञात करते थे और ज्ञात करने के बाद हमें पता चलता था प्रॉफिट परसेंट क्या होगा। लेकिन यहां पर अगर देखें तो हमें संख्या के रूप में दिया गया, क्या संख्या के रूप में दिया गया कि 400 जो लेमन्स है उसको क्या किया जा रहा है भैया, उसको क्या किया जा रहा है, लागत मूल्य, उसका जो लागत मूल्य है वो 320 जो नींबू है उसके उसके सेलिंग प्राइस के बराबर है। यहां पे ये चीज को समझना होगा, समझना होगा। मैंने आप लोगों के लिए स्पेशली ये फॉर्मूला बनाया है कि जब संख्याओं की बात करेगा, क्या मेरी बात को समझना, जब संख्या की बात करेगा, वस्तु के मूल्यों की नहीं, वस्तु के संख्या की बात करेगा और लागत मूल्य और विक्रय मूल्य को बराबर दिखाएगा उन संख्या को चेंज करके कि बराबर है भैया और संख्या चेंज हो रही है, तो क्या करोगे, तो वहां पे आपको क्या करना होगा, वहां पे आपको करना होगा सी एन, मतलब क्या है, कॉस्टिंग नंबर, मतलब है कि लागत मूल्य जो था उसमें कितनी वस्तु खरीदी गई थी, कॉस्टिंग नंबर, ठीक है, और माइनस माइनस सेलिंग नंबर। आपको लग रहा होगा कि सर ये उल्टा क्या समझाए दे रहे हैं, अभी समझ में आएगा मैं क्या बताने का प्रयास कर रहा हूं। अपान क्या होगा, अपान क्या होगा, यहां पे सीपी करते थे, यहां पे एसएन होगा, सेलिंग नंबर, क्या सेलिंग नंबर इंटू हंड्रेड। ये अब आपको लग रहा होगा कि सर ये तो फॉर्मूला आपका है यूज करा रहे हैं, ये फॉर्मूला एक्चुअली नहीं है। अभी आप फटाफट करेंगे, बस आपको क्या है पकड़ना है कि यूनिक चीज इसमें क्या हो सकती है, ठीक है। चलिए यहां पर अब देखिए क्या है, कॉस्टिंग नंबर कितना है, 400, कितना है, 400 है। और, और सेलिंग नंबर कितना है, 320 है, कितना है, 320 है, अपान 320 इंटू 100। बात समझ में आई कि नहीं आई? अब क्या करोगे, यहां पर 80 है ना, 81 जा 80 और 84 जा 320, 80 हो रहा है कि नहीं हो रहा बताइए। और 4 1 जा 4 और 4 का करेंगे तो 25% आ जाएगा। देखिए मैं सिर्फ समझाने के लिए यह चीज लिखा कि एसपी माइनस सीपी होता था जब प्राइस दी जाती थी, लेकिन जब संख्या दिया जाएगा तो ठीक उल्टा वर्क करना स्टार्ट होगा। प्रॉफिट तब होगा जब सेलिंग नंबर, वो कॉस्टिंग नंबर ज्यादा होगा, राइट। अभी अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा आप प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा, थोड़ा सा आप प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, एक बार कोशिश करिएगा। चलिए एक बार, एक बार आप सभी लोग जितने मेरे भावी दरोगा साहब हैं, सब लोग एक बार इस क्वेश्चंस को लगाएं, जो मैंने बताने का प्रयास किया उसको अप्लाई करें, जो मैंने बताने का प्रयास किया है इस क्वेश्चंस के माध्यम से उसको अप्लाई करें और अप्लाई करके तब बताएं कि क्या होगा इसका आंसर। चलिए फास्ट एक बार बताइए सब लोग, फास्ट एक बार बताइए, अभी समझ में आ जाएगा। बिल्कुल अतुल जी ने सबसे पहला आंसर दे दिया 60%, शरद जी ने दिया, आ, सागर जी ने दिया, केशव जी ने, बढ़िया है, एकदम बढ़िया है। ये बताओ क्या, क्या मजा नहीं आ रहा है, क्या कोई दिक्कत हो रही क्या? देखो यहां पे क्या हो जाएगा, 40 माइनस 25 और बट्टा 25 गुणे क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा। क्या हो रहा था यहां पे, कॉस्टिंग नंबर कितना 40, सेलिंग नंबर कितना, सेलिंग नंबर कितना 25, costing number minus selling number upon costing number, वो सेलिंग नंबर 25 चौका 100 और यहां से आएगा क्या 15, 15 का 4 से होगा 15 4 जा कितना होगा 60। बताइए क्या अब भी कोई परेशानी है, क्या अब भी आपको कोई समस्या का सामना करना पड़ रहा है? मेरे प्यारे दोस्त देखिए, मैं आपके लिए, मैं आपके लिए आज भी छुट्टी नहीं लिया, मैं आपके लिए आज भी छुट्टी नहीं लिया, ये इसलिए ताकि आपका ऐसा ना हो कि रूटीन बदल जाए, चेंज हो जाए। इस वजह से मैंने कहा नहीं भाई छुट्टी तो लेना बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको मुझे क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा चीजों को बताना है। तो छुट्टी नहीं लिया गया तो भैया इसको सार्थक बनाओ, इसको सार्थक बनाओ। अगला क्वेश्चन लगाओ, क्या होगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखिए यदि 18 कुर्सियों की लागत मूल्य 16 कुर्सियों के बिक्री मूल्य के बराबर हो, समझिएगा, तो उन पर लाभ का प्रतिशत कितना है, उन पर प्रॉफिट परसेंट कितना है। ये मैं नहीं, ये आप बताओगे प्रॉफिट परसेंट भैया कितना है। देखिए क्या है, कह रहा कि 18 कुर्सियों का लागत मूल्य 16 कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर। क्या करोगे बोलो, 18 माइनस 16 अपान सोलह गुणे का क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। क्या अब भी कोई ऐसे मेरे प्यारे दोस्त हैं जिनको समस्या हो रही है? ये दो बटा सोलह गुणे सौ और ये क्या होगा, दो अठ सोलह और ये सौ को बारह दशमलव पांच परसेंट। जो नए आ रहे हैं वो समझें इसको, जो नए आ रहे हैं वो समझने का प्रयास करें। क्या मैं कर रहा हूं, कॉस्टिंग नंबर मतलब है जो खरीदा गया, कितनी कितनी मात्रा में खरीदा गया माइनस कितनी मात्रा में किस क्वांटिटी में बेचा गया, सेल किया गया, और अपान किस क्वांटिटी में बेचा गया इनटू हंड्रेड। ठीक है, ये हम कर रहे हैं, यही प्रोसेस के माध्यम से मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं, यही प्रोसेस, यही प्रोसेस आपका चल रहा है मेरे प्यारे दोस्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ हम बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ हम बढ़ेंगे और देखना है जोर कितना बाजुओं का तिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। लाभ हानि का बेहतरीन क्लास आपको देखने को मिल रहा है। कितने बजे से? सवा नौ बजे से है। सभी दोस्तों को बता दो कि टाइमिंग पर बढ़िया एग्जैक्टली आया करें, बिल्कुल लेट ना हुआ करें मेरे प्यारे दोस्त, बिल्कुल लेट ना हुआ करें। आ गया है अगला क्वेश्चन और देखो ये टोपी दिख रही है ना, ये टोपी दिख रही है ना, इस टोपी में और इस टोपी में फर्क आप बताइए सब लोग। क्या ये टोपी चाहते हो या ये टोपी चाहते हो? बताओ क्या चाहते हो आप, बताओ एक बार सब लोग, सब लोगों के मुंह से मैं सुनना चाहता हूं कि क्या चाहते हो, बताएं। वाह भाई वाह, पीयूष झा जी बहुत सही, बहुत सही, बहुत अच्छा भैया, बहुत अच्छा। चलिए सबसे पहले गौरव सिंह जी ने और सोनी, गौरव सिंह और अतुल सिंह जी ने सबसे पहला आंसर दिया, दिया कहा 25 होगा। मैंने इस टोपी के विषय में बताया कि टोपी चाहिए क्या, टोपी चाहिए तो मेहनत करना पड़ेगा, और किसके लिए, अपने लिए, खुद के लिए। क्या बीस संतरों, बीस संतरों की लागत मूल्य 16 संतरों के बिक्री मूल्य के बराबर है। मेरी बात समझना, क्या करा, ट्वेंटी, ट्वेंटी ऑरेंज का cost price equal to, equal to sixteen orange के सेलिंग प्राइस के बराबर है, और आपको क्या प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, क्या करना होगा आपको, ट्वेंटी, ट्वेंटी का ये है क्या कॉस्टिंग नंबर सेलिंग नंबर सोलह बटा सोलह गुणे का सौ। और मेरे प्यारे दोस्त क्या करोगे, चार का इक्यानम चार चौक सोलह और यहां पर आएगा पच्चीस परसेंट। क्या अब भी कोई ऐसे हमारे दरोगा साहब हैं जिनको ये पच्चीस परसेंट में कोई समस्या है? क्या अब भी कोई ऐसा राकेट है जो इस क्वेश्चंस को धराशाही नहीं कर पा रहा है? स्क्रीनशॉट लीजिए और जोर से बोलिए कि दरोगा इस बार बनना तय है। जोर से बोलिए इस बार दरोगा बनना तय है।
बताइए। लायन वाली टोपी चाहिए, बिल्कुल मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा सर। यूपीएसआई की टोपी चाहिए, बिल्कुल मिलेगा निधि जी, सागर जी बिल्कुल। वाह भाई वाह, क्या सागर जी ने कहा, टोपी ये वाली पैसे से मिलेगी, ये वाली मेहनत से। What is difference between ये टोपी और ये टोपी? भाई देखो इंग्लिश के टीचर तो है नहीं, मैं तो है थोड़ी बहुत टूटी फूटी इसी में इंग्लिश चलने दिया करो, है ना, ज्यादा ध्यान ना दिया करो, ठीक है। चलिए मेरे दोस्त, चलिए मेरे दोस्त, इस क्वेश्चंस को आप अपने रॉकेट के माध्यम से धराशायी करो, दिखाओ कि अभी दरोगा बने नहीं लेकिन बंदूक मिल चुकी है ऐसे क्वेश्चंस को दागने की। चलिए बताइए, बताइए, बताइए क्या होगा। 25% 20% तय है दरोगा आर के दीक्षित जी, बिल्कुल तय है। 25% फिर से आ रहा। देखिए क्या किया आपने, इस बार बहुत गौर से समझना। क्वेश्चन ने गेम खेला क्या, सबसे पहले दे दिया क्या बिक्री वाले का, मतलब क्या, सबसे पहले सेलिंग नंबर को दे दिया क्या, सेलिंग नंबर को दे दिया क्या, कहा 12 है। कॉस्टिंग नंबर को बाद में दे दिया, अभी तक पहले होता था, बाद में दे दिया। क्यों? क्योंकि ऐसा तो नहीं कि आप ऐसा सोच रहे हो पहला वाला इसे लिख दो, ऐसे लिख दो, घटा लो। उसने चेंज किया, चेंज किया और पूछा क्या प्रॉफिट परसेंट क्या होगा। आप बिल्कुल ना घबराएं, आप बिल्कुल ना घबराएं। अंतर कितने का? 3 का। अंतर कितने का? 3 का, है ना। और किसको लिखोगे नीचे? सेलिंग नंबर होगा क्या, उसमें कॉस्ट प्राइस होता था, इसमें सेलिंग नंबर होगा, उल्टा होगा, मैंने बताया था क्या, 12 गुणे 100, 3 चौको 12 और 4 से 25। वाह मेरे शेरों, वाह मेरे यूपी के नौजवानों, आपने तो कमाल कर दिया है, कमाल कर दिया। लग रहा आज भोले बाबा का पूरा प्रसाद ग्रहण करके आए हो, लग तो ऐसे ही रहा है। क्या प्रसाद मिला था कि नहीं मिला था यह भी बता दो। 25% आएगा, जो लोग 20 बता रहे हैं वो लोग फिर से वॉच करें, अच्छे से देखें, उनको भी समझ में आ जाएगा। ये बताओ क्या आज भोले बाबा का प्रसाद मिला? बोलिए। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, आप इस क्वेश्चन का आंसर जोड़ो तोड़ो से बताओ यार, सपोर्ट कोई नहीं कर रहा यार। जय जय योगी बाबा सर, पीयूष जी कह रहे हैं अरे योगी बाबा चलो ठीक है, जय आज बोलना है क्या भोले भंडारी का। आइए क्वेश्चन पे, पंद्रह पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर। वही क्वेश्चन थोड़ा सा फिर से अपोजिट में, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। देखो कहा कहा सेलिंग नंबर है पंद्रह, उसी क्वेश्चन को उसी क्वेश्चन को विपरीत रख करके फिर से आपसे पूछा क्या प्रॉफिट बताओ, क्या होगा, तीन नीचे क्या बारह और गुणे सौ। बोलो मेरे दोस्त, बोलो मेरे दोस्त, मेरे यूपी के दरोगा साहब, क्या आपका 25% आया है? क्या आपका 25% आया है? ये ऐसे ही भौकाल मचाए हो यार, ऐसे ही भौकाल मचाए हो। टोपी चाहिए कि नहीं चाहिए? बोल दो भैया, टोपी चाहिए कि नहीं चाहिए? ये टोपी चाहिए कि नहीं चाहिए? टोपी अगर चाहिए तो क्वेश्चन का आंसर बताना पड़ेगा, जरा संभल के रहना। क्वेश्चन घुमाऊ है नहीं, पहले वाला आंसर बताओ। क्वेश्चन ने गेम खेला है, क्वेश्चन ने क्या किया? गेम खेला है। चूक मत जाना, आंसर सही बताना। चलिए हिमांशु बिश्नोई जी कह रहे हैं क्या मेरे सर के लिए अब लाइक कर दो, शेयर कर दो, ज्यादा स्टूडेंट होने चाहिए। हिमांशु बिश्नोई जी धन्यवाद आपको दिल से। आप पर भगवान शिव, भगवान शिव की महिमा बनी रहे और, और आप सक्सेस को प्राप्त करो। आपके सर पर जैसे ही रिजल्ट आए ये टोपी होनी चाहिए, ये होनी चाहिए और सभी बच्चों के पास होनी चाहिए, क्योंकि आप सभी लोग, मुझे उम्मीद है कि यह सुनकर जरूर आप ईमानदारी से शेयर करेंगे भगवान भोलेनाथ के लिए। चलिए क्वेश्चन में क्या कहा हम लिखेंगे अब क्वेश्चन को, जो मेरे नए दोस्त जुड़ रहे हैं वो समझे। देखो मेरे दोस्त क्या है, सबसे पहले है कॉस्टिंग नंबर, मतलब यह है कि जब हम वस्तु को खरीदे हैं तो कितनी वस्तु की मात्रा खरीदे। तो वस्तु को मैंने खरीदा कितना, 300 वस्तुओं का क्रय मूल्य, मतलब वस्तुओं को हमने खरीदा कितना, 320, कितना, 320 वस्तु को मैंने क्या कर लिया, कॉस्टिंग नंबर मतलब खरीदा गया था। और बेचा कितना गया था, 400, 400 आम को, 400 आम को 300 आमों के क्रय मूल्य के बराबर मतलब पर बेचा जाता है। जो एसएन है वो क्या है, 400 आम 320 आमों के क्रय मूल्य के बराबर में बेचा जाता है। तो एसएन नंबर क्या है, 400, मतलब ये 400 को बेचा जा रहा है 320 के क्रय मूल्य पर, 320 के लागत मूल्य पर। आप क्या करोगे, डिफरेंस कितना, डिफरेंस पहले लिखना होता है क्या, 80 का। उसके बाद एसएन लिखना होता है, एसएन क्या है, 4। इसमें काफी लोग गलती भी किए होंगे, चूक हो गई होगी। 8 पंचे चालीस, पांच बीस परसेंट। देखूंगा कितने दरोगा साहब ने 20% आंसर दिया, कितने दरोगा साहब ने 20%। मैं शपथ लेता हूं कि 199 इनकाउंटर करूंगा। अरे भाई गिनती अभी नहीं, गिनती अभी नहीं, गिनती अभी नहीं, अभी चाहिए क्या, सपोर्ट चाहिए। अगले क्वेश्चन पर आ जाओ, अगले क्वेश्चन पर आ जाओ भाई। हाँ क्या कम हो रहे हो भाई, शेयर करने गए हो क्या सब लोग, ये तो बता दो। हम्म चलो बताओ, बताओ मेरे दोस्त, चलिए चलिए भैया, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सामंत चौहान जी, जो कहोगे वो होगा, जो कहोगे वो होगा। पंद्रह सेबों का क्रय मूल्य क्या, अब फिर से एक बार फॉर्मूले को देखो, कह रहा क्या, पंद्रह सेबों का क्रय मूल्य। हम जानते क्या है, प्रॉफिट परसेंट, प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट बराबर, लॉस परसेंट बराबर क्या होगा, लॉस परसेंट बराबर होगा क्या, आप क्या करते थे, तो आप करते थे सर लॉस होगा तो कॉस्ट प्राइस में से सर सेलिंग प्राइस माइनस होगा, क्योंकि सर जब हम कोई वस्तु ज्यादा में खरीद के कम पे बेच देते हैं तो वहां नुकसान हो जाता है। और अपान में सर सीपी होगा, कॉस्ट प्राइस होगा इंटू हंड्रेड, यही करते थे ना। लेकिन यहां पे अगर गौर से देखोगे तो यहां पे प्राइस नहीं दिया गया, प्राइस का कंपेयर किया गया और प्राइस को बोला गया कि इक्वल हो जाता है। कब इक्वल हो जाता है, जब पंद्रह सौ पंद्रह सेबों को, फिफ्टीन एप्पल को उस ट्वेंटी फाइव एप्पल के सेलिंग प्राइस पे बेच दिया जाता है, इतना कॉस्ट किया जाता है और ट्वेंटी फाइव के सेलिंग पे बेचा जाता है। यहां पे गौर से समझना, तो लॉस बराबर इसका ठीक उल्टा हो जाता है। क्या हो जाता है, एस एन मतलब है कि सेलिंग वाला जो नंबर होता है, सेलिंग वाला जो नंबर होता है उसमें से कॉस्टिंग वाला नंबर माइनस करते हैं। अभी तक हम प्रॉफिट में क्या करते थे, सेलिंग कॉस्टिंग वाले नंबर को पहले रखते थे। अपान क्या करते हैं, अपान हम करते क्या है, सी अपान क्या करते हैं, एस और एन। यहां पे क्या सीपी तक कॉस्ट प्राइस, यहां पे क्या होता है, जिस मूल्य पर हम बेचते हैं विक्रय वाली वस्तु, विक्रय की गई वस्तुओं की संख्या, मूल्य नहीं वस्तुओं की संख्या इंटू हंड्रेड। यूं कहें तो हमेशा यहां जैसे सीपी रखते थे प्रॉफिट या लॉस निकाल के, वैसे यहां एसएन हमेशा नीचे होता है। अब घटाओ, क्या था पच्चीस, ये था सेलिंग नंबर पच्चीस और माइनस क्या होगा कॉस्टिंग नंबर पंद्रह और बटा क्या होगा सेलिंग नंबर इंटू हंड्रेड। यहां से दस आएगा और पच्चीस का इससे तो चार और दस बराबर फोर्टी परसेंट। कितने का लॉस होगा, फोर्टी परसेंट का लॉस होगा। और मेरे प्यारे दोस्त बी ऑप्शन आपका आ रहा होगा। क्या मैं सही कह रहा हूं, बोलिए बोलिए भैया, क्या मैं सही कह रहा हूं, बोलिए बोलिए भाई। ऐसे कैसे काम चलेगा यार, ऐसे कैसे काम चलेगा, फोर्टी परसेंट लॉस। स्क्रीनशॉट ले लो भाई, स्क्रीनशॉट ले लो भाई, क्या होगा, स्क्रीनशॉट लो। चलिए चलिए क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस को अगला करेंगे। भगवान भोलेनाथ की जय हो, भगवान भोलेनाथ की जय हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे मेरे शेरों, जल्दी जल्दी।
ये लो, ये लो, कोई भाई 66 भी बोला था क्या, टोपी उतर गई? नहीं, ऐसा नहीं है, मेहनत अभी करना है, अभी अभी आप लोगों को मेहनत करना है और तेज वाली मेहनत। कोशिश करो यार, कोशिश करो, कोशिश करो। क्या आप उस तांडव टेस्ट के विषय में जानना चाहते हैं? उस तांडव टेस्ट के विषय में जानना चाहते हैं? जानना चाहते हैं तो सबसे पहले लैब को सपोर्ट करो। क्या लैब को सपोर्ट करो, ठीक है, क्योंकि भैया ये जान लो कि आपके सपोर्ट के लिए यहां पर हम खड़े हुए हैं। हमें आप सपोर्ट करोगे, हम आपको सपोर्ट करेंगे। दूसरा, ईमानदारी से सभी लोग one one share, one one share करना है, वन वन दोस्तों को जोड़ने का प्रयास करना है, बस इतना छोटा सा काम करना है। सुहानी नामदेव जी 25, अजीत यादव 25, गुड्डू, अनुज, शशि, वाह मेरे शेर, आप एकदम तैयार हो गए। ये टोपी आपके सर पर आएगी, इसीलिए मैं हर एक स्लाइड में एक एक टोपी रख रहा हूं ताकि जितने मेरे दोस्त हैं वो यही यहीं से टोपी ले जाएं। मतलब है जो यूपी की वैकेंसी दरोगा की है उसका टोपी दरोगा वाली आपके सर पे होना चाहिए। 15 मेजों की लागत क्या सी एन, क्या 15। फिर क्या है, क्या है देखो यहां पे 20 मेजो का एस एन, ध्यान रहे, ध्यान रहे कितना 20। अच्छा ये आज यहां पे समझ रहे हो कि लॉस हो रहा है, पूछ रहा है कि लॉस कितना परसेंट का होगा, तो आपके समझ में आ रहा। अगर ये कह देता प्रॉफिट एंड लॉस बताओ तब क्या करते। देखो जब एस एन ज्यादा होगा, ये ग्रेटर, ये ग्रेटर तो जान लो लॉस पक्का। क्या सेलिंग नंबर ज्यादा होगा, वस्तुओं की संख्या बेची ज्यादा जाएगी, खरीदी कम गई जितने मूल्य पर, बेची ज्यादा जा रही है उतने मूल्य पर, तो घाटा हो जाएगा। क्या पांच का, पांच का घाटा कैसे होगा, किस पर होगा, 20 पर होगा, किस पर होगा, 20 पर होगा, गुणे 100। यार आप लोग तो बहुत तेज हो गए हो, बहुत तेज हो गए हो। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप जरूर इस बार दरोगा की टोपी ले गिरेंगे, ले करके जाएंगे। चलिए चलिए मेरे दोस्तों, हाँ यार यही लेवल रहता है। आज मैंने क्वेश्चन जो है लिखवाया नहीं ताकि यू की यूपीएसआई में कब आया कैसे आया, मैंने इसको रखा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है, आपको ज्यादा चीजें मिल पाए समझने के लिए और समझाने के लिए, ठीक है, इसलिए मैंने चलो चलो मेरे दोस्त, चलो मेरे दोस्त, फिर से समझो क्या है। अगला क्वेश्चन आप देखो और लगाने का प्रयास करो। दस वस्तुओं का लागत मूल्य सोलह वस्तुओं के लागत मूल्य बिक्री बिक्री मूल्य के बराबर हैं, तो उन पर हानि परसेंट फाइंड करना, लाभ या हानि, लाभ या हानि। आ गया डाउटफुल क्वेश्चन, क्या सीएन दिया है आपको दस, एसएन दिया है आपको सोलह, तो बताओ लॉस होगा कि प्रॉफिट? पहले तो यह क्लियर होना पड़ेगा, प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, बताओ पहले प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? बोलिए बोलिए सब लोग, प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? एक बार सब लोग बताओ भाई, ऐसे मजा नहीं आ रहा। प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? हाँ बोलो भाई, क्या होगा? लॉस होगा, क्योंकि मैंने बोला ना अगर एसएन ज्यादा तो लॉस, कितने का? छह का लॉस, छह का लॉस, नीचे कौन जाएगा? एसएन जाएगा। क्या एसएन जाएगा? इनटू हंड्रेड पॉइंट में देखो दो त्याई छह और दो आठ सोलह, फिर क्या होगा? चार दूना आठ और यहां पे चार से पच्चीस, और आएगा क्या? सेवेंटी फाइव अपान टू बराबर सैंतीस सही एक बटा दो परसेंट। कितने लोगों का ये आंसर आया? कितने लोगों का ये आंसर आया? बोलो, लॉस हो रहा है कि नहीं? प्रॉफिट भी उतना लॉस भी इतना। ध्यान से संभल के चलिएगा, बंदूक लेकर के चुपके चुपके चलिए। चोर जो है चौथे ऑप्शन में बैठा था, आगे इतने लोग थे आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, लेकिन सबको छोड़ते हुए करेक्ट आंसर पर आपको पहुंचना है, करेक्ट आंसर पर आपको पहुंचना है। चलिए आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं, चलिए लीजिए लीजिए ताबड़तोड़ एकदम भयंकर तरीके से आप विस्फोट करिए इस क्वेश्चन पर, विस्फोट करिए इस क्वेश्चन पर मेरे प्यारे दोस्त, फटाफट विस्फोट करिएगा। क्या बात है भाई, क्या बात है, बहुत अच्छा मेहनत अच्छा चल रहा है। चलिए मेरे दोस्त, चलिए मेरे दोस्त, क्या है 25 वस्तुओं का एसएन लिखिए। इस बार मैं नहीं बताऊंगा, मैं पहले आंसर देखूंगा कि कौन से मेरे दोस्तों का आंसर सही है, किसका मेरे दोस्त का आंसर सही है, ये मुझे देखना है, ये मुझे देखना है। जल्दी फास्ट, कमान फास्ट। 25% आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताइए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, good evening, good evening, good evening भैया, राम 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 राम, बढ़िया है। 25% क्या एस एन बराबर एस एन बराबर ट्वेंटी और सी एन बराबर आएगा क्या, ट्वेंटी फाइव। पहले तो यह बताओ कि प्रॉफिट होगा या लॉस, प्रॉफिट होगा या लॉस, यह भी साथ में बताइए। तो एस एन है कम, एस एन ज्यादा तो लॉस हो रहा था, एस एन ज्यादा तो क्या हो रहा था, लॉस हो रहा था। यहां एस एन हो गया कम तो आएगा क्या, प्रॉफिट। क्या आएगा, प्रॉफिट आएगा। प्रॉफिट इंटू हंड्रेड, पांच इक्यानवे पांच और पांच चौको बीस, चार से चार दूना आठ, और आएगा क्या, आएगा क्या, ट्वेंटी परसेंट, वो भी क्या लॉस, ट्वेंटी परसेंट वो भी क्या, अच्छा प्रॉफिट सॉरी ट्वेंटी परसेंट वो भी क्या, अच्छा कहीं गलत, चार, और यहां पच्चीस परसेंट क्या लॉस नहीं प्रॉफिट, क्या लॉस नहीं प्रॉफिट आएगा, क्योंकि एसएन अगर कम है, एसएन कम है तो हमेशा प्रॉफिट होगा ना कि लॉस। ट्वेंटी नहीं, ट्वेंटी नहीं, गड़बड़ ना करो, गड़बड़ ना करो भैया, गड़बड़ करोगे तो गड़बड़ हो जाएगा, गड़बड़ करोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस का पर डे नौ पंद्रह पे आपकी क्लासेस चलती है मेरे दोस्त। ये आपकी फ्री मैराथन क्लास है यूपीएसआई की, जिसमें आप जीएस, जिसमें आप मैथ, जिसमें आप हिंदी और रीजनिंग की एक बेहतर क्लास के सेशन को कंप्लीट करते हैं। क्या फ्री, एकदम फ्री एकदम करते हैं मेरे दोस्त। चलिए आगे बढ़िए और बताइए कि सबको दिखाइए कि क्या है इसका आंसर, सबको दिखाइए कि क्या होगा इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। कुछ वस्तुएं पांच रुपए में छह के हिसाब से खरीदा, कॉस्टिंग, और, और छह रुपए में पांच के हिसाब से बेचा, क्या सेलिंग किया, लाभ क्या होगा, क्या लाभ क्या होगा यह बताना है। चलिए बताइए मेरे दोस्त, बताइए मेरे दोस्त, जल्दी जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर। ट्वेंटी आना स्टार्ट हो गया, ट्वेंटी कैसे आएगा मेरे दोस्त, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ ट्वेंटी कैसे आएगा। अरे भाई क्यों नहीं लग रहा है, देखो क्या है फाइव, हाँ मन इसलिए नहीं लग रहा यार, आप लोग सपोर्ट कर नहीं रहे हो, आ, कैसे मन लगेगा बताओ, कोई तो देखे। आ, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट की चाहत है कि सब लोग, ऐसा कोई ना हो जो दरोगा दरोगा बनने से चूक जाए। मैं चाहता हूं कि आपके सभी दोस्त दरोगा बने, लेकिन आप जब भेजोगे नहीं दरोगा के लिए उनको, ये सब क्वेश्चंस आते हैं, काफी बार आए हुए एग्जाम में क्वेश्चन है, आप सपोर्ट नहीं करते हो, कहते हो मन नहीं लगता यार, मन कैसे लगेगा बताइए। अभी कल ही आपने सपोर्ट किया और मैंने पार कर गया था कई सारे रिकॉर्ड, आज सपोर्ट नहीं करो, कह रहे हो कि सर मन नहीं लगता है। चलिए देखिए, अब अगर ये क्वेश्चन समझ में आए तो आप जरूर सपोर्ट करना। पांच रुपए में कैसा? छह, और छह रुपए में कितना? पांच की दर से क्या हुआ? बेचा, राइट। यहां से कॉस्ट ऐसे सीरियल लिख लेना, बाहर बाहर का मल्टीप्लाई कर देना, कितना? 25, और अंदर अंदर का मल्टीप्लाई कर देना, कितना होगा? ये 36 और ये 25। अब मेरी बात को समझना, मेरी बात को समझना, वरना चूक गए तो गड़बड़ होगा, चूक गए तो गड़बड़ होगा। क्या होगा? ये होता है क्या? ये होता है क्या? एसपी। क्या होता है? जोर से बोलो, क्या होगा ये? एसपी। ये क्या होगा? सीपी। क्या होगा? जोर से बोलो, सीपी, राइट। समझ में आ रहा? बाहर बाहर वाले को, अंदर अंदर वाले को क्या कर लिया? 36 माइनस 25 और बटा 25 गुणे का 100, क्या हो जाएगा? 11 बटा 25 और इंटू हंड्रेड, पच्चीस चौका सौ और बराबर चौवालीस परसेंट। मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे दोस्त, सब लोग बताओ क्या यही आया? क्या यही आया? हाँ, थोड़ा सा इंग्लिश में दूसरा है, बट सिक्स रुपीज। अच्छा हाँ, थोड़ा सा इंग्लिश में गड़बड़ कर दिया गया है। नहीं, सही है, सही है, सही है आप। अच्छा, थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया गया, गड़बड़ कर दिया गया, इंग्लिश में थोड़ा सा गड़बड़ दिया है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, सही हो जाएगा। चलिए चलिए, कोई बात नहीं। हाँ हाँ बिल्कुल इंग्लिश में थोड़ा सा गलत है, मैं समझ गया, समझ गया, समझ गया। एक बार सब लोग ताकत लगा के, ताकत लगा के आप लोग फटाफट दोस्तों को जोड़ लो। एक बार, एक बार मैं दो सेकंड का मौका दे रहा हूं। चलिए इस क्वेश्चन को लगाते रहिए और ठोक दीजिए, सबको भेज दीजिएगा। फटाफट ताकत लगा करके भेजिए। क्या है, क्या है आपकी ताकत, मैं देखना चाहता हूं, देखना चाहता हूं। चलिए चलिए मेरे दोस्त बताइए, दस रुपए में ग्यारह की दर से, ग्यारह रुपए में दस की दर से। चलिए मैंने लिख दिया क्वेश्चन और अब आपको आंसर बताना है, क्या होगा इसका आंसर। फास्ट फास्ट एकदम आंसर बताओ क्या होगा। करा if the bought some things at the rate of 11 rupees 10 and sold out them the rate of 10 rupees to 11, find out the profit percent would be. क्या होगा, क्या होगा यार, यार ये चीज सही नहीं है, ये चीज सही नहीं है बिल्कुल, ये चीज सही नहीं है बिल्कुल। ऐसे नहीं काम बनेगा, ऐसे दरोगा नहीं बनोगे। मेहनत करो, मेहनत करो भाई, मेहनत करो। कैसे होगा जल्दी बताओ, मेहनत करो। 21% आना स्टार्ट हो गया, वाह वेरी गुड। क्या किया सर, ये 100 होगा और सर ये 121 होगा, होगा कि नहीं होगा? सर ये सीपी है और ये सर एसपी है, देखो एसपी दरोगा सब बनने लगे, यहीं पे बन गए। क्या करोगे, दोनों का डिफरेंस 21, कॉस्ट प्राइस नीचे इनटू 100। दोस्तों बताओ क्या 21% आया कि नहीं आया? बताओ क्या 21% आ गया कि नहीं आ गया? बताइए एक बार सब लोग, बोलिए एक बार, क्या आपका 21% आया कि नहीं आया? बोलो भाई, बोलो भाई, फटाफट बताओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है, इस बार मैं चाहता हूं कि आपका निशाना सही रहे। ऐसे दरोगा बनोगे, निशाना सही नहीं है, निशाना सही नहीं है, कैसे बनोगे? देखो टोपी की तरफ बार बार इशारा कर रहा हूं कि देखते रहिए, यही टोपी चाहिए तुम्हारे कहां पर, सर पर यही टोपी चाहिए। ऐसे सैल्यूट करते हुए आओ कि जी सर दरोगा आपके सामने हाजिर है, आपने पढ़ाया था, मैं ये चाहता हूं। कहते थे ना कि सर क्या चाहते हो, मैं यही चाहता हूं भैया। चलिए बताइए, हम्म बताइए। बिल्कुल दिलीप जी, देखिए क्वेश्चन कौन कौन, हिमांशु विश्नोई जी, यस सर आ गया, बिल्कुल ओके, 36%। अतुल जी बिल्कुल। कौन सा एसपी कौन सा सीपी, रिपीट करिए। बिल्कुल पूनम प्रसाद जी बिल्कुल रिपीट करूंगा। क्या है, 4 रुपए में 5 की दर से, 5 रुपए में 4 की दर से, क्या 5 रुपए में 4 की दर से। हमने कहा बाहर वाला 4 चौको 16, क्या होगा सीपी, बाहर वाला क्या सीपी, अंदर वाला एसपी, अंदर वाला क्या होगा एसपी, बाहर वाला सीपी अंदर वाला एसपी। डिफरेंस कितना, 9 का, कितने का, 9 का। नीचे क्या होगा कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस है कितनी, 16 गुणे 100, क्या होगा 4 चौक 16 और ये 25 पॉइंट में है क्या, 25 नवा 225, कितना 25 नवा 225 और ये 4, 4 पंचे 20 आ रहा है क्या, आ रहा है क्या, और 4 पंचे 20 के बाद 4 छंग चौबीस पॉइंट टू फाइव परसेंट। भैया चूक गए क्या सब लोग, चूक गए क्या, बोलिए एक बार, क्या चूक गए क्या? देखिए थोड़ा बहुत कभी कभी इंग्लिश में गड़बड़ हो जा रहा है, मैं देख रहा हूं, बिल्कुल वही चीज मैं देख रहा हूं, वही चीज मैं देख रहा हूं, फिर से गड़बड़, और जैसे ही गड़बड़ हो रहा आप लोग गड़बड़ हो जा रहे हैं। चलिए इसको लिखिए, अगले क्वेश्चंस को समझिए। अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंजमेंट दिया गया है, थोड़ा सा चेंजमेंट दिया गया है। अच्छा नहीं, चेंजमेंट नहीं है, थोड़ा सा आप देखिए, हाँ चलिए, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, मैं जान गया, मैं जान गया कहां पे गलती हो गई है, कहां पे गलती हो गई है, मैं जान गया हूं, मैं जान गया हूं कहां पर गलती हो गई है। आप बिल्कुल बिंदास रहिएगा। चलिए एक बार बोलिए जय बम बोले। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर बताइए। एक दुकानदार दस, दस नग कितने रुपए में, आठ रुपए में खरीदा। और अभी तक देखो पिछले क्वेश्चंस की अगर बात करूं तो क्या होता था, पहले रुपए फिर संख्या, क्या पहले रुपए फिर संख्या फिर रुपए फिर संख्या। सीक्वेंस इस बार क्या किया उसने, बिगाड़ दिया। क्या सबसे पहले संख्या, तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे रुपए को। क्या सबसे पहले रुपए, तब हम संख्या लिखेंगे। और फिर क्या है, आठ नगो दस रुपए, फिर से हम रुपए को लिखेंगे पहले और फिर से हम संख्या को लिखेंगे। ये चीज ध्यान रखना, पहले रुपए फिर संख्या, फिर रुपए फिर संख्या, ये सीक्वेंस होगा तभी आएगा मजा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। चलिए क्या होगा, आठ अठाई चौसठ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। फिर क्या होगा, दस दहमा सौ, और ये होगा एसपी, ये होगा सीपी, राइट। काफी लोगों का छत्तीस आ गया होगा और आंसर मिल नहीं रहा होगा, वो कह भी रहे होंगे सर आंसर में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। देखो क्या होगा, यहां से लिया तो क्या आया, छत्तीस बटा चौसठ गुणे सौ, क्या हो जाएगा, चार नवा छत्तीस, चार से सोलह, चार चौको सोलह पच्चीस, और फिर से छप्पन, छप्पन पॉइंट टू फाइव आपका आंसर। बिल्कुल बिल्कुल सही है। हाँ इंग्लिश में थोड़ा सा गड़बड़ी है, चलिए इसको मैं जरूर अब इस बार ध्यान रखूंगा, है ना, इस बार मैं जरूर ध्यान रखूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन आंसर बताइए, अगले का आंसर बताइए, ठीक है, अगले का क्वेश्चन का आंसर बताइए भैया, जल्दी फास्ट, कमान फास्ट आंसर दीजिए। क्या है, दस रुपए में बारह की दर से, बारह रुपए में दस की दर से, तो क्या है, लाभ या हानि क्या होगी, लाभ या हानि क्या होगी। चलिए जल्दी बताइए, जल्दी बताइए क्या होगा, क्या होगा, जल्दी बताइए। दस रुपए में बारह for ten rupees and sell ten for twelve rupees, ये सही है, बढ़िया है, चलिए बढ़िया है, करिए करिए, बढ़िया से करिए, ईमानदारी से करिए और मेहनत करिए और बताइए कि क्या है। भैया हमें लग रहा है, हमें लग रहा है आप लोग बिल्कुल सपोर्ट में नहीं हैं। इस क्वेश्चंस का आंसर मैं आप लोगों से चाहता हूं, इस क्वेश्चंस का आंसर मैं आप लोगों से चाहता हूं। फटाफट सब दोस्त, फटाफट सब दोस्त मेरे जुट जाएं और आंसर बताएं क्या होगा इसका। जल्दी जल्दी आंसर बताएं, जल्दी जल्दी आंसर बताएं।
चलिए मेरे प्यारे दोस्त 44 44 क्या होगा, 12 और 10 रुपए, 12 की दर से, फिर 12 रुपए 10 की दर से हो गया ना इतना। अब क्या होगा, 10 दहम 100 और 12 का 144, ये क्या होगा एसपी, ये क्या होगा सीपी। भैया बताओ तो क्या चाहते हो, दिल चाहते हो या जा चाहते हो, तुम ही बताओ कि क्या ये चाहते हो। बोलो सब लोग क्या चाहते हो। तो 44 होगा, 44 होगा, बट्टा कितना होगा 100 इंटू 100, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, और क्या हो जाएगा 40% is right answer, 44% sorry 44% is right answer. चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चंस को करने का प्रयास करेंगे मेरे दोस्त। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए, अगले क्वेश्चंस का आंसर दीजिए। मतलब है कि ये आपको मिलेगा क्या घर के लिए, और ये आपका होमवर्क आपके सामने मैं रखूंगा। इस होमवर्क को आप लोग लिख लीजिएगा अपने कॉपी पे। कल जब मैं आऊंगा तो इसी का आंसर आपसे पूछूंगा, कल मैं जब आऊंगा तो इसी का आंसर पूछूंगा। टोपी चाहिए, चलिए कल मैं जब आऊंगा तो इसी का आंसर पूछूंगा। जल्दी जल्दी कमान फास्ट, एक बार सब लोग बताएं, एक बार सब लोग बताएं भैया एक तरफ से, क्योंकि अब आने वाले हैं कौन, हिंदी के आपके बेहतरीन सर कौन, आपके विनय अवस्थी सर आने वाले हैं। तो भैया झूम के एक बार शेयर कर दो, ज्यादा से ज्यादा क्लास में एकदम भयंकर भयंकर एकदम उड़ा करके रख दो, ज्यादा से ज्यादा लोग आएंगे तभी आएगा मजा। ओके जल्दी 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 कोशिश करो भैया, मजा तभी आएगा, मजा तभी आएगा। इसका भी आंसर आ गया होगा मेरे कई सारे। देखिए सर बहुत बढ़िया है स्टूडेंट, काफी मेहनत कर रहे हैं सर, काफी मेहनत कर रहे हैं। चलिए जल्दी जल्दी आंसर देना स्टार्ट करिए,
चलिए जी मैं भी आ गया, लो जी आ गया, मैं भी मैथ्स पढ़ने वाला हूँ सर आपके साथ।
है ना।
क्या बात क्या क्या है भैया, एक व्यक्ति ने चौंतीस रुपए में आठ संतरे खरीदे।
नहीं बिल्कुल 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 जो है एकदम बस प्रॉफिट। <coughs> बच्चे बिल्कुल सर, संतरा, आम, केला, अंगूर सब बेच दिया गया है यहाँ पे।
अच्छा जी संतरे भी बेच रहे हैं आप, बहुत बढ़िया।
बच्चे इतना तैयार हैं सब कुछ लेने के लिए, ठीक है।
चलिए जी बहुत अच्छा,
चलिए एकदम दिल खुश कर दिया।
सरिता यादव जी आ गई। चलिए जी बताइए।
चलिए बढ़िया से आंसर हो गया सर, ये होमवर्क है, होमवर्क है, एच डब्ल्यू होमवर्क मिल चुका है,
अच्छा होमवर्क है, क्या बात है, तब तो फिर हो गया भैया। इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट, होमवर्क है आपका।
ठीक है। जल्दी जल्दी,
सर जी हमारे होमवर्क बहुत देते हैं, हिंदी में कोई होमवर्क नहीं मिलता, हिंदी में तो हम लोग बस। अच्छा जी टोपी भी लगा रखी है आपने यूपीएसआई की, क्या बात है सर, बहुत अच्छा।
हाँ सर बिल्कुल, हम हम चाहते हैं बच्चों को ये टोपी मिले सर, है ना।
अच्छा जी चलिए बहुत बढ़िया।
चलिए फटाफट एक बार आप लोग भैया वर्दी चाहिए दो स्टार के साथ। भैया यहाँ तो हम चार पांच स्टार की बात कर रहे हैं प्रमोशन सहित, काहे परेशान है। मेहनत करिए, याद रखिए मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है, है ना। मेहनत करने वालों की क्या होती है, कभी हार नहीं होती है।
चलिए।
अच्छा सर कैप आप लोगों का ड्रेस कोड है क्या?
नहीं यार।
अरे भाई देखो एक चीज क्या है, इधर आर्टिफिशियल मतलब खत्म कर दिया गया है बाल <laughs> और इधर नेचुरली खत्म हो गया है, तो आप लोग इस चीज को मत रखो।
इधर तो है ही नहीं।
क्या करूं यार, अब टोपी इसलिए मैंने लगा लिया है ताकि आपको इस टोपी को दिखा करके वो टोपी प्रोवाइड करा सके, मेहनत करवा सके, इसीलिए लगाया गया। आप बिल्कुल बिंदास रहो।
नहीं सर, चलो मेरा तो खैर है ही नहीं, आपका आपने क्यों टोपी लगा रखी है?
अरे सर एकदम सब पूरा गायब करवा दिया, जो वृद्धा वाले बाल थे उनको जवानी के स्तर पर ले आए, हमने कहा ले आया जाए, नहीं तो वो गायब हो रहे थे।
अच्छा।
ठीक है
अच्छा, ये ट्रिक कहाँ से लाते हैं? मैथ्स आप गजब पढ़ाते हैं सच में, मैं भी देखता हूँ क्योंकि आ, मेरा भी सीसेट वगैरह में काम रहता है इसका, तो मैथ्स देखता हूँ, गजब पढ़ाते हैं आप।
सर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर।
मतलब
सर मैं ये जान लो हंड्रेड परसेंट कोशिश कर रहा हूं कि इस बार यहां से कम से कम, कम से कम जो है, जो सीटें हैं यहां से ही, यहां से ही बच्चों का, हाँ सर वही क्वेश्चन से पिकअप किए जा रहे हैं लोग।
मैंने देखा था आपकी जो मैथ्स है ना, वो मैंने प्रीवियस ईयर के देखे, सारे यूपीएसआई के मिलते हैं। चलिए जी आ जाइए, मैं स्टार्ट करूं सर?
हाँ बिल्कुल सर, okay, जय हिंद सर।
चलिए जी, thank you so much. चलिए जी नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। आ जाइए, कितने लोग आ गए हैं? अच्छा जी, दरोगा सबको बनना है भाई, बिल्कुल बनना है जब लोग पढ़ेंगे। बहुत बढ़िया। चलिए जी आ गए, कितने सारे दोस्त आ गए हैं हमारे, बहुत बढ़िया, संख्या बढ़ गई है। कितने नागेश प्रजापति जी स्वागत है। अच्छा जी मैं एक चीज बता दूं, मैंने आपको बोला था कि जो हमारे पुराने दोस्त हैं, जो हमारे नए दोस्त हैं, मतलब सबके लिए मैं लेकर आया हूं एक नया टॉपिक। कौन सा जी? अलंकार का। तो व्याकरण हम लोग पढ़ रहे थे, लेकिन व्याकरण को क्या हुआ, स्टडी लैब पे कुछ लोगों ने पढ़ रखा था, तो मैंने कहा उसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे। ये जो है आपका एकदम फ्रेश है टॉपिक। कौन सा? काव्यांश वाला टॉपिक पढ़ेंगे, मतलब पहले हम लोग अलंकार पढ़ेंगे, फिर हम लोग रस पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग धीरे धीरे चर्चा करेंगे पूरे व्याकरण पे। तो चलिए जी स्टार्ट किया जाए। सरिता यादव जी जुड़ गई हैं हमेशा की तरह हमारे साथ, सर, शरद चौरसिया जी भी आ गए हैं। चलिए बहुत अच्छा जी, आ जाइए सब लोग। यूपीएसआई का बहुत ही, और एक चीज और बता दूं भाई, 2017 में सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आए थे। मैंने कहा सबसे पहले क्या करते हैं, अलंकार को ही खत्म किया जाता है, उसके बाद हम लोग करेंगे। चलिए जी प्रणाम है सबको जी, नमस्कार है, आ जाइए। मैंने कहा आज कौन सा टॉपिक है जी? अलंकार का टॉपिक है। अच्छा कोई लोग बताएगा अलंकार होता क्या है, हिंदी में अलंकार क्या होता है? अच्छा जी इसका रोल क्या है और ये आया क्या है, इसका शाब्दिक अर्थ जानते हैं क्या होता है? मैं बताता हूं, शाब्दिक अर्थ इसका होता है आभूषण। क्या होता है जी? आभूषण होता है। ये क्या करते हैं आभूषण, क्या करते हैं? चमत्कार उत्पन्न करते हैं। अब आप कहेंगे सर कहां चमत्कार उत्पन्न करते हैं? ध्यान दीजिएगा, आप लोग देखते होंगे ना, कुछ औरतें क्या करती हैं या स्त्रियां क्या करती हैं अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए, किसको? लड़कियां क्या करती हैं, स्त्रियां करती हैं अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए किसका यूज करती हैं? बहुत ढेर सारे क्या करती हैं, आभूषण पहन लेती हैं, घर में फरमाइश करती हैं, ऐसा करिए इस बार तो मेरे हीरे वाला हार लाइएगा, और कौन सी गोल्डन वाली रिंग लाइएगा, कौन सी गोल्ड वाली रिंग लाइएगा, और जो बढ़िया चमकता नहीं है स्टोन, वो वाली लाइएगा, डायमंड रिंग लाइएगा, मतलब क्या हो गया, आभूषण हो गया। आभूषण से क्या हुआ, उनका सौंदर्य में निखार आ गया, चमत्कार उत्पन्न हो गया, वो होता है अलंकार। क्या होता है आपका, आभूषण होता है। उसी तरीके से कवियों ने सोचा यार क्यों ना ऐसा किया जाए, जब स्त्री अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए क्या करती हैं, आभूषण का इस्तेमाल करती हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, अलंकार को ले आते हैं। इसको क्या आभूषण के रूप में प्रयोग करेंगे, कहां जी, काव्य में प्रयोग करेंगे। जब हम लोग काव्य लिखते हैं तो अलंकार का जो शाब्दिक अर्थ होता है ना, वो क्या होता है, आभूषण होता है। सर आभूषण क्या काम करता है जी, शोभा बढ़ाने का काम करता है। किसकी शोभा बढ़ाता है, तो सिंपल सी बात है, जो काव्य की शोभा बढ़ाता है ना, वहां पे क्या स्त्रियों की शोभा बढ़ाते हैं आभूषण, यहां पे क्या होता है, काव्य की शोभा बढ़ाते हैं आभूषण, उनको क्या कह दिया जाता है, अलंकार कह दिया जाता है। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, बताएंगे कौन कौन से अलंकार आते हैं, कौन कौन से भेद होते हैं। यहां से आपके यूपीएसआई में कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं 2017 में। चलिए जी, बहुत बढ़िया। हिमांशु सिंह राजपूत जी, अच्छा जी, क्या बात है, बहुत अच्छा। आपके एग्जाम्पल ही मस्त होते हैं, आर के दीक्षित जी कह रहे हैं, बिल्कुल। चलिए जी आ जाइए, एग्जाम्पल भी है आपके लिए, और आज तो भाई साहब गजब वाले एग्जाम्पल लाया हूं, आप देखोगे कहोगे हाँ यार। और एक चीज और है, वही आपके एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। देखिएगा, मैंने कहा अलंकार क्या होता है, शाब्दिक अर्थ आपको पता चला क्या आभूषण होता है या गहना भी होता है। सर जी गहना पहनती है ना औरतें, उसी तरह से काव्य में ये क्या हो गया, अलंकार किसका प्रयोग, किसका रूप देते हैं सर, गहना का देते हैं, आभूषण का देते हैं, चमत्कार उत्पन्न करते हैं, मतलब उसकी शोभा बढ़ा देते हैं। कैसे बढ़ाते हैं, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो तत्व होते हैं, जो शब्द होते हैं, उन्हीं को क्या कह दिया जाता है, अलंकार कह दिया जाता है। अगर आपसे परिभाषा पूछे तो ध्यान दीजिएगा, अलंकार के भेद कितने होते हैं, अलंकार के तीन भेद होते हैं। कितने, जो अगर कुल भेद पूछ ले तो कितने होते हैं, यहां से क्वेश्चन बनता है, ध्यान से सुनिएगा। कुल भेद कितने होते हैं, तीन होते हैं। कौन कौन से सर, एक तो होता है शब्दालंकार, और एक कौन सा होता है, अर्थालंकार होता है, और अंतिम कौन सा होता है जी, उभयालंकार होता है। ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे से, मैंने कहा अलंकार के भेद कितने, तीन होते हैं। कौन सा सर, एक शब्दा, एक अर्थालंकार, एक उभयालंकार, तीन हो गए। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि मुख्य भेद कितने होते हैं या मुख्यता कितने होते हैं, तब सर जी सिर्फ दो को ही करिएगा। कौन कौन से, एक हो गया शब्दालंकार और दूसरा कौन सा हो गया अर्थालंकार। ध्यान दीजिएगा, शब्दालंकार क्या होता है, बस दो मिनट का समय लूंगा, दो मिनट बर्दाश्त करिए, उसके बाद गजब वाले एग्जाम्पल आपके सामने आते हैं। यहां पे लिखा हुआ है क्या, शब्दालंकार, मतलब हमने इनको तोड़ दिया, एक से निकल के आया शब्द, एक से क्या निकल के आया अर्थ। मतलब क्या है, जो शब्द के शब्द के आधार पर क्या करते हैं काव्य में, शब्द से काव्य में क्या होता है, चमत्कार उत्पन्न होता है। शब्द के अकॉर्डिंग, शब्द के शब्द से क्या होता है, जो काव्य है आपका उसमें क्या होता है जी, चमत्कार उत्पन्न हो जाता है। चलिए जी, एक बात हो गई, चमत्कार आ गया।
ठीक है ना, चमत्कार उत्पन्न हो गया, मैं इधर लिख देता हूं उत्पन्न हो गया। ध्यान दीजिएगा, यहां से आपके क्वेश्चन पूछते हैं। अच्छा जी, यहां मैंने क्या किया, यहां मैंने अर्थ और अलंकार अलग कर दिया, मतलब अर्थालंकार हो गया। यहां पे क्या हुआ, अर्थ के आधार पर, किसके आधार पे जी, अर्थ या भाव के आधार पर क्या किया गया, काव्य में शोभा बढ़ा दी गई, चमत्कार उत्पन्न कर दिया गया। आप कहेंगे सर उभयालंकार, ध्यान दीजिएगा, शब्दालंकार और अर्थालंकार, उभया क्या होता है भाई, जो दोनों में हो, मतलब क्या शब्दालंकार और अर्थालंकार क्या इनमें दोनों समाहित हो जाते हैं, इसलिए इसको क्या कह दिया जाता है, उभयालंकार। डरिए नहीं, पढ़ना हमको सिर्फ दो है भाई साहब, इससे क्वेश्चन ही नहीं बनते हैं। इससे क्या होता है, क्वेश्चन ही नहीं बनते हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इसके भेद की बात करूं तो कितने होते हैं आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इसका भेद बताता हूं कितना होता है। सबके कमेंट पे आऊंगा, थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए। बिल्कुल, मैंने कहा अर्थालंकार के भेद कितने होते हैं, ध्यान दीजिएगा, बहुत लोगों को पता नहीं होता है। जो अर्थालंकार के भेद होते हैं ना, वो सौ से ज्यादा होते हैं। कितने होते हैं, सौ से ज्यादा होते हैं। बहुत सारे दोस्त समझ गए होंगे मेरे, अरे सर एक तो हिंदी, उसके बाद सौ अर्थालंकार कौन पढ़ेगा। भाई साहब सौ पढ़ने ही नहीं है, पढ़ने कितने हैं, जितने पूछे जाते हैं, जो मेन मेन हैं, जो भी 18 या 20 कह लीजिए, 22 कह लीजिए, जो मेन मेन है, जो यूपीएसआई में पूछे जा सकते हैं, सिर्फ हम लोग उन पे चर्चा करेंगे। क्योंकि विद्वानों ने क्या किया भैया, जो आया वो अर्थालंकार को बढ़ावा दे गया, मतलब सौ से ज्यादा भेद बता गए, ठीक है ना। यहां तक बात समझिएगा। अब आगे चलते हैं, ये आपको पता चल गया जो शब्द से क्या हो, काव्य में शोभा बढ़ जाए, चमत्कार हो जाए, वो क्या हो गया आपका शब्दालंकार हो गया। और जिससे अर्थ के या भाव के आधार पे क्या हो, चमत्कार हो, वो क्या हो गया आपका अर्थालंकार हो गया। ध्यान दीजिएगा, आगे चलते हैं। मैंने कहा शब्दालंकार क्या है जी, जहां केवल शब्दों के द्वारा, ध्यान दीजिएगा किसके द्वारा, केवल शब्दों के द्वारा क्या हो, चमत्कार उत्पन्न हो। किसके द्वारा, केवल शब्दों के द्वारा चमत्कार उत्पन्न हो, वहां क्या हो गया आपका शब्दालंकार हो गया। ध्यान दीजिएगा, इसके भेद कितने होते हैं, मुख्यतः इसके तीन भेद होते हैं जो एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। हालांकि यहां से क्वेश्चन कभी नहीं बनेगा कि इसके कितने भेद हैं, हाँ अलंकार के भेद पूछ लेगा, लेकिन इसके भेद कभी कभी नहीं पूछा, आज तक नहीं पूछा, क्यों पढ़ेंगे हम लोग। एक होता है कौन सा मुख्य होता है, कौन सा अनुप्रास अलंकार होता है, क्या हो, तोड़ तोड़ के बताऊंगा क्योंकि पूछा गया है। एक कौन सा होता है सर, यमक अलंकार होता है। दूसरा कौन सा होता है, श्लेष अलंकार होता है। क्या होता है जी, श्लेष अलंकार। इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं, सिर्फ वर्णों की गणना पढ़ते हैं सर, जहां पे वर्ण ज्यादा आ गया अनुप्रास हो गया, उसके बाद जहां पे अर्थ आ गया, थोड़ा सा अर्थ में परिवर्तन होता है शब्दों के, क्या हो गया, यमक अलंकार हो गया। और यहां भी वही सीन होता है, मतलब श्लेष अलंकार हो गया। आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, सब पे चर्चा करते हुए चलेंगे, ध्यान दीजिएगा। चलिए लीजिए, पहला क्वेश्चन ही आ गया। मैंने कहा क्वेश्चन वहीं से बनेगा। पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है, यूपीएसआई 2017 में आया है, 22 दिसंबर को पूछा, अलंकार के मुख्यतः भेद निम्न में से कौन से हैं, कौन से माने जाते हैं भाई।
भेद कौन कौन से हैं ध्यान दीजिएगा। मैंने क्या बताया, शब्दालंकार बताया था, अर्थालंकार बताया था और उभयालंकार बताया था, तीन भेद बताए थे, लेकिन मुख्य रूप से दो होते हैं, लेकिन यहां पे तीनों दिए हुए हैं तो हम तीनों देख लेंगे कौन से हैं। मैंने बताया एक कौन सा शब्दालंकार होता है, मिल गया शब्दा तो सा, सारे हैं, सभी हैं। उसके बाद अर्थालंकार होता है, उसके बाद कौन सा उभयालंकार होता है। भाई साहब जब हमको तीनों ऊपर ही मिल गए तो हम तीसरा दूसरा ऑप्शन क्यों देखेंगे, यही वाला कौन सा हो गया, सही हो गया। अब ना तो रसालंकार होता है, रस होते हैं जब हम लोग बाद में टॉपिक पढ़ेंगे, ना ही मिश्रा अलंकार होता है, ये तो गड़बड़ वाली बात है, उभयालंकार होता है, लेकिन यहाँ पे मिश्र अलंकार, मतलब ये तीनों आपके क्या हो गए, गलत हो गए। मतलब कहां से पूछेगा एग्जाम में भाई, यही तो पूछेगा। देखिएगा वही मैंने बताया, क्वेश्चन आपका आ गया। आगे देखिएगा, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं विपिन सिंह जी, बहुत धन्यवाद है आपका। चलिए जी, इनमें से कौन सा विकल्प शब्दालंकार का भेद नहीं है? अभी अभी मैंने बताया है, शब्द जो आपके शब्दालंकार होते हैं मुख्यतः कौन से होते हैं, तीन होते हैं। एक तो हो गया अनुप्रास, दूसरा हो गया कौन सा आपका यम, आ, कौन सा हो गया यमक हो गया, और कौन सा हो गया आपका श्लेष हो गया। अब देखिए इसमें से तीन तो मिल गए आपको, चौथा जो नहीं है वो टिक कर दीजिए। भाई यमक अलंकार होता है, बिल्कुल होता है, श्लेष अलंकार होता है, बिल्कुल होता है, अनुप्रास होता है, बिल्कुल होता है। भाई साहब 2017 में आपके क्वेश्चन पूछा गया है, यही वाला कहां से, भेद वाला पूछ लिया गया और भेद पे हमने अभी अभी चर्चा की है, तो कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो गया। और कई सारे दोस्तों ने कर दिया, गजब है यार, बहुत बढ़िया। सरस्वती सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए जी आ जाइए, शुभम तिवारी जी का भी बी आ गया है। तो इस तरह से जब आप पढ़ेंगे ना, मतलब क्या करेंगे हम लोग, पहले थोड़ा सा टॉपिक पढ़ेंगे, उसके ऊपर आधारित क्वेश्चन आ जाएंगे जो भी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा, शायद क्वेश्चन ही होगा। हाँ जी, बहुत अच्छे से सुनिएगा। यहां पे दिया है डैश, मतलब खाली स्थान दिया है, यूपीएसआई 2017 में पूछा गया है क्वेश्चन। बताते हैं कि डैश बताते हैं कि यहां शब्दों में चमत्कार होता है। भाई कहां होता है, शब्दालंकार में चमत्कार होगा शब्दों का। उसके बाद डैश बताते हैं तथा डैश बताते हैं यहाँ अर्थ में अद्भुत सौंदर्य होता है। बात वही आई ना, अर्थ के आधार पे क्या हो गया, चमत्कार उत्पन्न हो गया। कौन सा आ जाएगा बताइए जी, कौन सा आएगा, आंसर दीजिए जरा, देखता हूं कौन सा आएगा। बहुत बढ़िया, PDF मिल जाएगी यार, जीके कौन है, जीके माइंड एग्जाम जी, PDF मिल जाएगी। इस वाली, ये वाली PDF देखिए, वर्णमाला की PDF पड़ चुकी है, ये वाली PDF आपको जरूर मिल जाएगी जैसे ही खत्म होगी क्लास, कल आपको मिल जाएगी। आज की गारंटी नहीं देता क्योंकि 11 बजे रात में आपकी क्लास खत्म होने वाली है। चलिए बताइए, बहुत बढ़िया, किसने बताया? डैश बताते हैं कि शब्दों में चमत्कार हो, क्या हो जाएगा सर, शब्द अलंकार हो जाएगा। यहां मिल गया शब्द अलंकार। उसके बाद तथा बताते हैं यहां अर्थ में अद्भुत सौंदर्य होता है। सिंपल सी बात है, अर्थालंकार से क्या होता है, अर्थ में सौंदर्य हो जाता है। मतलब ऑप्शन नंबर आपका कौन सा, सी वाला सही हो गया। यूपीएसआई बैच 21 दिसंबर को पूछा गया था, फर्स्ट में, फर्स्ट बैच में 2017 में पूछा गया था क्वेश्चन आपका। चलिए जी, यहां पे प्रैक्टिस भी आपकी हो जाएगी और टॉपिक भी पढ़ लेंगे। थोड़ा सा लंबा टॉपिक है लेकिन मजा आएगा इसमें। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, अर्थालंकार का एक प्रकार है। अब देखिए यहां पे एक ऐसा प्रकार है जो अर्थालंकार का होगा, लेकिन तीन ऐसे प्रकार हैं जो आपके यमक उसके शब्दालंकार के होंगे, बस वही आपको शब्दालंकार जब हम लोग पढ़ चुके हैं तो इसमें से छांट लेंगे। भाई अनुप्रास किसका होता है? शब्दालंकार का होता है। यमक किसका है? शब्दालंकार का है। श्लेष किसका है? शब्दालंकार का है। बचा कौन सा? कौन सा बता बचा? अतिशयोक्ति बता बचा, जिसमें क्या करते हैं, बढ़ा चढ़ा के बात करते हैं, अतिशयोक्त हो गया। ये अर्थालंकार का आता है, हम लोग इसको आगे पढ़ेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी वाला कौन सा सही हो गया? ऐसा ही सही हो गया। देखिए क्वेश्चन को अगर आप एलिमिनेट करना सीख गए मतलब मजा आ गया आपको। चलिए बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग सर जी, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा जिन्होंने बी दिया है। यूपीएसआई में आपके पूछा गया है 21 दिसंबर को, ये भी 2017 में। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा अर्थालंकार नहीं है? बताइए जी कौन सा अर्थालंकार नहीं है, कौन सा नहीं है? अब देखिए फिर आपको छांटना है, मतलब अगर आपको य, आ, पता है कि शब्दालंकार कौन सा है तो मतलब एक इसमें क्या होगा, शब्दालंकार होगा, और बाकी तीन क्या होंगे, अर्थालंकार होंगे। तो शब्दालंकार हम लोग पढ़ चुके हैं, बताइए कौन सा। बहुत बढ़िया भैया संजीव जी सबके पहले सं, कौन है भाई? संजीव जी का आया है, बहुत बढ़िया। सी जिन्होंने बताया है जो श्लेष अलंकार होता है वो किसका होता है जी? शब्द अलंकार का होता है। बाकी जो तीन बचे, विरोधाभास जिसमें विरोध की भावना हो, विभावना हो, और कौन सा भ्रांतिमान जिसमें भ्रांति की भावना हो, हम देखेंगे बाद में इसको। तो यहाँ पे सही कौन सा हो गया आपका? सी सही हो गया। ये भी 2017 में पूछा गया है थर्ड बैच में 20 दिसंबर को। बहुत बढ़िया। चलिए जी बहुत अच्छा, आप लोगों की चैट बढ़ रही है, बहुत गजब लग रहा है, अच्छा लग रहा है। अलंग हाँ जी आ गया क्वेश्चन, देखिए आ गया क्वेश्चन, बहुत गजब वाला है। कौन सा? अलंकारों के मुख्य भेद कितने हैं? अभी मैंने बताया था, अगर मुख्य भेद पूछ ले तब कितने होंगे सर? पांच होंगे, छह होंगे, दस होंगे या दो होंगे? दस तो अलंकार होते ही नहीं हैं, दस भेद कहां हो जाएंगे अलंकार के? अलंकार के भेद तो हमने कितने पढ़े हैं जी, मुख्य कितने पढ़े हैं? दो पढ़े हैं। कौन कौन से? एक तो पढ़ा है शब्दालंकार, एक कौन सा पढ़ा है? शब्दालंकार पढ़ा है, और दूसरा कौन सा पढ़ा है जी? अर्थालंकार। और जो उभया है उससे पूछता ही नहीं है, मतलब कौन से हो गए मुख्य रूप से जो पढ़े जाते हैं वो कौन से हैं? दो हैं। ये भी यूपीएसआई में पूछा गया, मतलब क्वेश्चन आपके यहीं से बनने हैं, कहीं और से उठा के नहीं लाने वाला। चलिए जी आ जाइए, अब किस पे आना है हमको? टॉपिक पे आ जाना है। क्वेश्चन तो हमने देख लिया जो स्टार्टिंग के बनते हैं। ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा शब्दालंकार क्या होता है? जहां केवल शब्दों के द्वारा चमत्कार उत्पन्न होता है वो शब्दालंकार होता है। भेद हमने पढ़ लिए थे, कौन से होते हैं? तीन होते हैं, एक होता है अनुप्रास, एक होता है यमक, और एक कौन सा होता है जी? श्लेष होता है। ध्यान दीजिएगा, अनुप्रास से आपके और यमक से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और मैं दावा करता हूं आपका दोस्त एक एक चीज को आपको बहुत विस्तार से बताएगा, बहुत अच्छे से बताएगा, आपसे गलती कभी नहीं होने वाली, चाहे काव्य का नहीं, चाहे वो कोई भी श्लोक रख दे आके तब भी आप बता दोगे, ये मेरी गारंटी है। चलिए जी बहुत बढ़िया, आ जाइए आगे देखिएगा। मैंने कहा अनुप्रास अलंकार क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, जब इसको तोड़ेंगे ना, यहां से क्या निकलेगा? अनु निकलेगा। क्या निकलेगा? अनु निकलेगा। और यहां से क्या निकलेगा? प्रास निकलेगा। अनु का मतलब जानते हैं क्या होता है? अनु का मतलब होता है आवृत्ति होना मतलब क्या, बार बार आना। क्या चीज, बार बार। ध्यान दीजिएगा, अनुप्रास का मतलब क्या है, अनु का मतलब क्या है, बार बार आना। प्रास का मतलब क्या होता है, वर्ण होता है। किसका बार बार आना, सिंपल सी बात है, जब वर्ण क्या हो, किसी पंक्ति में वर्ण क्या हो बार बार आ जाए, एक ही वर्ण क्या हो बार बार आ जाए, या किसी काव्य में क्या हो एक ही वर्ण या एक ही व्यंजन क्या हो बार बार आ जाए, उसको क्या कह दिया जाता है, अनुप्रास अलंकार कहा जाता है। बहुत अच्छे से सुनिएगा मनोयोग के साथ, PDF मिल जाएगी सर, क्यों परेशान है। अलंकार का मतलब सर आभूषण होता है, जो चमत्कार उत्पन्न करते हैं ना काव्य में, वही अलंकार कहलाते हैं, यही मतलब होता है आपका। बहुत बढ़िया, चलिए जी आ जाइए। मैंने कहा ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छी चीज है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपको अनुप्रास अलंकार का मतलब समझ जाएगा। मैंने कहा तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए। अब देखिए यहां पे क्या हो रहा है जी, ता आ गया, यहां पे भी क्या है ता आ गया, यहां पे भी क्या है ता आ गया, यहां भी ता आ गया, यहां भी ता आ गया। अब देखिए क्या हो रहा है, ता जो है ना वर्ण है, क्या है जी, वर्ण है, और एक ही वर्ण कितनी बार आ रहा है, बार बार आ रहा है, पुनरावृत्ति हो रही, रिपीटेशन हो रही है। क्या हो गया जी, हमने कहा अनुप्रास अलंकार है। क्या हो गया, अनुप्रास अलंकार है। अभी और आगे आने वाले हैं, मजा आएगा आपको। फिर देख लीजिए क्या कहा मैंने, मुदित महीपत मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत बुलाए। ध्यान दीजिएगा, काव्य है आपकी, दोहा है आपके किसमें, तुलसीदास के द्वारा लिखा हुआ। यहां पे क्या हो गया सर, मां हो गया, यहां पे क्या हो गया, यहां भी मां हो गया, यहां भी मां हो गया, उसके बाद यहां पे सा हो गया, यहां पे भी सा हो गया, यहां पे भी सा हो गया। अब देखिए मां भी कई बार रिपीट हो रहा है और सा भी कई बार रिपीट हो रहा है, मतलब क्या है, वर्णों की रिपीटेशन हो रही है। मतलब मैंने कह दिया क्या है भैया, अनुप्रास अलंकार है। बात समझ में आई ना, बहुत बढ़िया। वर्णमाला की भाई साहब मिल गई है आपको, स्टडी लैब पे एक बार जाके तो देखिए, स्टडी लैब पे जाइए, वहां पे आपकी वर्णमाला की PDF पड़ी हुई है। और भी जो टॉपिक आपके स्टडी लैब में पढ़ाए थे, स्टडी लैब में जो आपकी चर्चा की थी, वो भी आपके पढ़े हुए हैं। चलिए जी आगे आ जाइए। मैंने कहा चारुचंद्र की चंचल किरणें और क्या है, खेल रही थी जल थल में। ध्यान दीजिएगा यहां पे क्या है, चा आया, चा आया, यहां भी चा आया, यहां भी चा आया। कई लोग कहते हैं बच्चे खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह। वहां क्या रिपीट हो रहा है सर, खा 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 रिपीट हो रहा है, मतलब क्या हो गया। मैंने कहा सर जी ये तो अनुप्रास अलंकार है। क्यों अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि अनुप्रास अलंकार में क्या होता है, वर्णों की रिपीटेशन होती है, मतलब अल्फाबेट जो होते हैं वो एक ही अल्फाबेट क्या होता है, बार बार आता है, उसको क्या कह दिया जाता है, अनुप्रास अलंकार कह दिया जाता है। बताइए जी बात समझ में आई, बहुत बढ़िया। <coughs> सॉरी। अब देखिएगा यहां से पूछता है कई सारे क्वेश्चन, इसके भेद कितने होते हैं उस पे हम लोग ध्यान देंगे। ध्यान दीजिएगा कितने भेद होते हैं किसके, अनुप्रास अलंकार के। बहुत अच्छे से सुनिएगा क्योंकि कई सारे क्वेश्चन, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके यहीं से बनते हैं, चाहे यूपीएसआई हो या कोई भी हो।
मान गए गुरुदेव, गजब का पढ़ा रहे हैं। अच्छा जी चौधरी जी बहुत बहुत धन्यवाद धर्मेंद्र चौधरी जी। मैंने कहा कौन सा पहला कौन सा होता है, इसके देखिए अनुप्रास अलंकार के पांच भेद माने गए हैं। कौन कौन सा है? एक तो होता है छेका अनुप्रास। अब मेरे इंग्लिश मीडियम वाले दोस्त कहेंगे अरे यार ये छेका क्या होता है भाई, छेका क्या होता है, बताऊंगा छेका क्या होता है। उसके बाद होता है वृत्त्यानुप्रास। जब ये देखेंगे ना इन्हीं के इन्हीं के शब्दों में इनकी परिभाषा है, आगे बताऊंगा। उसके बाद होता है लाटा अनुप्रास। भाई साहब गजब का है, लाटा अनुप्रास होता है। और एक कौन सा होता है, यमक जो अलंकार होता है ना आपका, यमक अलंकार और लाटा अनुप्रास में थोड़ा सा डिफरेंस है, बहुत ध्यान से पढ़िएगा तभी चीजें क्लियर होंगी। और गजब वाला है, आपको पता चल जाएगा। उसके बाद क्या है सर, अंत्यानुप्रास है। और उसके बाद क्या है, श्रुत्यानुप्रास है। कितने भेद हो गए? पांच भेद हो गए। सिंपल से कौन कौन से? एक हो गया छेका अनुप्रास, एक हो गया आपका वृत्त्यानुप्रास, एक कौन सा हो गया लाटा हो गया, एक कौन सा हो गया अंत्या हो गया, मतलब अंत में आने वाला बताऊंगा, एक कौन सा हो गया श्रुत्यानुप्रास हो गया। अब देखिएगा, चलते हैं आगे और आराम से पढ़ते हैं एक एक करके, कुछ नहीं ध्यान देना है, सिर्फ एक चीज का ध्यान देना है। लाटा अनुप्रास में, सॉरी छेका अनुप्रास में होता क्या है, ध्यान दीजिएगा। मैंने कहा किस पे ध्यान देना है, सुनिएगा। मैंने कहा किसी पंक्ति में एक से अधिक, सिर्फ इस पे याद ध्यान देना है, किस पे, एक से अधिक क्या हो, अक्षर हो या फिर वर्ण हो। ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे से, क्या हो जी, अक्षर हो या वर्ण हो, उनका क्या होना, बार बार आना या पुनरावृत्ति होना, रिपीटेशन होना क्या कहलाता है जी, छेका अनुप्रास कहलाता है। कौन सा, एक से अधिक वर्ण। जरूरी नहीं है कि एक ही वर्ण बार बार आए, एक से अधिक वर्ण भी अगर बार बार आ जाता है तो वो क्या होता है जी, छह का अनुप्रास होता है। देखिएगा आपके सामने समझ लीजिए क्वेश्चन ही है। मैंने कहा राधा के बर बैन सुन, क्या कह रहे हैं, राधा के बर बैन सुन चीनी चकित सुमाए। ध्यान दीजिएगा, बा यहां पे आया है जी, बा यहां पे भी आया है, सा यहां पे आया है और सा यहां पे भी आया है। अब कुछ लोग कहेंगे नहीं है तो सु दिया हुआ है, यहां पे बा दिया हुआ है, यहां पे बै दिया हुआ है। मैंने कहा कि जो वर्ण होते हैं ना, व्यंजन जो होते हैं, व्यंजन क्या होते हैं, स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, कहा था ना। तो जब व्यंजन बार बार आए, स्वर की समानता हो, स्वर सेम हो ना हो कोई मतलब नहीं है, व्यंजन क्या हो, समान हो, क्या हो जाएगा जी, आपका अनुप्रास अलंकार होगा। और जब एक से अधिक वर्ण क्या हो बार बार आए, तब क्या होगा, छह का अनुप्रास होगा, जो कि अनुप्रास अलंकार का भेद है। आज सीएचएसएल की मैराथन नहीं हुई है क्या? <coughs> इस बारे में तो मुझे पता नहीं है। चलिए जी, तो बता पता चल गया ना क्या हो गया सर, छह का अनुप्रास हो गया। और ध्यान दीजिएगा, दाख दुखी मिश्री मुरी सुधा रही सुखचाय। अब यहां पे क्या हुआ जी, दा भी आ गया, यहां भी दा आ गया, खा भी आ गया, यहां भी खा आ गया, यहां मां आ गया, यहां भी मां आ गया, यहां सा आ गया, यहां भी सा आ गया सर, और यहां भी क्या हुआ, सा आ गया। क्या कह दिया मैंने, एक से अधिक वर्ण बार बार आए हैं, एक वर्ण ये आ गया, एक वर्ण ये आ गया, एक वर्ण ये आ गया, मतलब तीन वर्ण की क्या हुई है, रिपीटेशन हुई है। क्या हो गया सर, छह का अनुप्रास हो गया। बहुत सही। उसके बाद रिझि रिझि रहस्य रहस्य हंसी हंसी उठे, ठीक है ना। अब क्या हो गया, ये भी रिपीट हो गया जी, ये भी रिपीट हुआ, ये भी रिपीट हुआ, ये भी, ये भी, मतलब क्या हो रहा है, वर्ण रिपीट हो रहे हैं। मतलब कुछ यार सिंपल सी बात है, वर्ण रिपीट हो गए तो क्या हो गया, छह का अनुप्रास हो गया। लेकिन कौन से वर्ण सर, एक से अधिक वर्ण होना चाहिए, रिपीट हो रहे हैं तब होगा छह का अनुप्रास। अगर एक से अधिक रिपीट नहीं हुए तब क्या होगा, देखिएगा। मैंने कहा वृत्यानुप्रास, वृत्यानुप्रास में क्या होता है, एक ही अक्षर या एक ही वर्ण, ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे से, वहां क्या था, एक से अधिक वर्ण, मतलब दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, रिपीटेशन हो सकता है। लेकिन यहां पे क्या हो रहा है, एक ही वर्ण बार बार रिपीट हो रहा है। क्या होना, बार बार रिपीट होना है। कैसे, मैंने कहा चंदन सा बदन चंचल चितवन, एक प्रचार आता था, मैंने कहा क्या करते हैं आप लोगों के, पहले ऐड नहीं आता था, चंदन सा बदन चंचल चितवन। अब देखिए यहां भी क्या हुआ, चार रिपीट हुआ, यहां भी क्या हुआ, चार रिपीट हुआ, यहां भी क्या हुआ, चार रिपीट हुआ। तर अभी पढ़ा था ना मैंने, आ, कौन सा था यार, आ, तरुवर तमाल बहुछाए वाला पढ़ा था, वही वाला है। उसके बाद मैंने कहा सपने सुनहले मन भाए, यहां भी क्या हुआ, सा रिपीट हो गया, यहां भी। अब देखिए यहां पे क्या हो रहा है, वृत्यानुप्रास में क्या हो रहा है, वृत्या। वृत्या का मतलब जानते हैं क्या होता है सर, पुनरावृत्ति हो रही है, किसकी, सिर्फ एक की। कौन सा है, चा की पुनरावृत्ति हुई तीन बार और यहां पे सा की पुनरावृत्ति हो गई दो बार, मतलब क्या हो गया सर, वृत्यानुप्रास हो गया। ध्यान दीजिएगा, आगे देखिएगा, बहुत बढ़िया आ रहा है। अब नींद आ जाएगी तो कैसे काम चलेगा सरिता जी, खाना वाना खा चुकी हैं, मतलब अब नींद लग रही है। आगे देखिएगा, यहां से अभी क्वेश्चन आने वाले हैं जैसे ही अनुप्रास अलंकार खत्म होगा। लाटा अनुप्रास में क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि लाटा और यमक में हम लोग गलती कर जाते हैं। कौन सा, लाटा और यमक में देखने में सेम लगता है लेकिन होता अलग अलग है। सुनिएगा, मैंने कहा वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। पहले इधर सुन लीजिए, एक शब्द का बार बार आना। अब वहां कहेंगे सर वर्ण था, यहां शब्द आ गया। ध्यान दीजिएगा, एक कंडीशन है, एक शब्द का बार बार आना लेकिन अर्थ क्या हो, अर्थ एक हो, जितनी बार भी आया हो क्या हो, अर्थ एक हो। यमक में क्या होता है सर, एक शब्द कई बार आए और अर्थ भी क्या हो उसके अलग अलग हो, लेकिन यहां क्या है, जस्ट उल्टा है। यहां क्या है, शब्द चाहे जितनी बार आए सेम समान शब्द कह लीजिए, या क्या है, यहां भी मनुष्य आया और यहां भी मनुष्य आया, शब्द क्या है, दोनों मनुष्य एक समान है, अर्थ भी इनके क्या है, एक समान। मनुष्य का मतलब क्या हो गया सर, प्राणी से हो गया, अर्थात आपके आदमी कह लीजिए या पुरुष या महिला, महिला कह लीजिए, क्या हो गया, मनुष्य हो गया। मतलब क्या है आपका, मनुष्य दो बार आया है और दोनों बार में क्या है, अर्थ आपके समान है। कौन सा हो गया सर, लाटा अनुप्रास हो गया। कौन सा हुआ, लाटा अनुप्रास हो गया। एक और देखिएगा, मैंने कहा, हाँ जी बहुत बढ़िया यार, वो कौन सी मूवी थी, पार्टनर मूवी थी शायद, उसमें वो पार्टनर गाना करके चलता है, मैं देख रहा था, आज ही देख रहा था, उसमें गोविंदा गाना गाने जाता है उससे पहले उसको एक किन्नर मिल जाता है। किन्नर का मतलब समझ रहे होंगे जो आपके नपुंसक लिंग में आते हैं। वो कहता है बस यही खता मैं हर बार करता हूं, आदमी हूं और आदमी से प्यार करता हूं। मैंने कहा बे यार तुम तो लाटा अनुप्रास बोल रहे हो भाई, मैं तो हिंदी वाला हूं, मैं तो क्या लाऊंगा, लाटा अनुप्रास लाऊंगा। ये तो लाटा अनुप्रास का बोल दिया आपने। क्या बोला, आदमी हूं आदमी से प्यार करता हूं। अब आदमी का मतलब यहां भी क्या हो गया सर, पुरुष हो गया, और आदमी का मतलब यहां भी क्या हो गया, पुरुष हो गया। मतलब भाई साहब पुरुष से ही प्यार कर रहे हैं, मतलब दोनों का अर्थ क्या है, समान है। मैंने कह दिया क्या हुआ, लाटा अनुप्रास हो गया। बताइए जी मजा आ रहा है? यूपीएसआई के लिए भाई साहब मैं ये नहीं कहूंगा कि तुम नींद त्याग दो, नींद त्याग दोगे तो पागल हो जाओगे। एक लोग पूछ रहे हैं सर कितना पढ़ूं यूपीएसआई के लिए, कुछ मत पढ़ो, प्रैक्टिस करते रहो और जो यहां से आपको मिल रहा है वो देखते रहो। भाई साहब अगर नींद त्याग दोगे, खाना नहीं खाओगे तो भूखे मर जाओगे, और नींद त्याग दोगे तो पागल हो जाओगे। तो नींद भी जरूरी है, खाना भी जरूरी है और पढ़ना भी जरूरी है, और भाई साहब थोड़ा सा इंजॉयमेंट भी जरूरी है। अगर वो नहीं करोगे तो फ्रस्ट्रेशन हो जाएगी। तो सारी चीजें करते रहो, पढ़ जितना भी पढ़ो, तीन घंटे पढ़ो, चार घंटे पढ़ो, जेन्युइनली पढ़ लो, काम हो जाएगा। चलिए जी आपको पता चल गया लाटा अनुप्रास क्या होता है। यमक से थोड़ा सा बस चेंजेस होता है, बाकी ध्यान दीजिएगा क्या हो, शब्द दो बार आए या तीन बार आए या दस बार आए, समान अर्थ हो तब क्या हो जाएगा आपका लाटा अनुप्रास हो जाएगा। चलिए जी आगे देखिएगा अंत्यानुप्रास में क्या होता है, थोड़ा सा तोड़िएगा इसको। यहां पे क्या लिखा है, अंत्या, क्या है, अंत आ गया, मतलब क्या अंत में क्या हो, समान हो जाए, क्या हो, समान वर्ण हो, क्योंकि अनुप्रास में क्या होता है भाई साहब, समान वर्ण की तो बात होती है। क्या हो, पंक्ति के अंतिम अक्षरों में क्या हो, समानता हो। ये विशेषकर जानते कहां होता है, जो हम लोग रामायण में चौपाई नहीं पढ़ते हैं, चौपाई में आपने देखा होगा जो अंत में होता है ना, तुकबंदी जो जिसको कहते हैं, जब हम लोग छंद पढ़ेंगे तुकबंदी, बिल्कुल अलंकार का भय खत्म भाई साहब। सावन चौहान जी मैं गारंटी लेता हूं, आपका दोस्त गारंटी लेता है, अलंकार का जो भय है ना, अलंकार का जो डर है, जिसने जिसने 2017 में आपके ऊपर हावी हावी हो गया है 2017 में अलंकार, आज मैं उस डर को खत्म करने वाला हूं। चलिए जी आ जाइए। मैंने कहा मांगी नाव न केवट आना, कहां तुम्हार मरमुना जाना। अब देखिए यहां से तोड़िए क्या निकलेगा, जा को बाहर करेंगे हलंत आएगा, यहां से बड़ा निकलेगा, यहां पे आना आ जाएगा। मतलब क्या हो रहा है, आना और आना रिपीट हो रहा है। जहां पे चौपाई आ जाए और पूछ ले कौन सा है सर, अंत्यानुप्रास है, धबाक से लगा दीजिएगा, निम्न में से अंत्यानुप्रास कौन सा है बता दीजिएगा जी, पता चल जाएगा ना। सिंपल सी बात है, क्या हो, दो पंक्तियां होंगी और अंतिम में क्या होगी, समानता होगी, और जितनी चौपाई होती है अंतिम में क्या होती है, समानता होती है। बहुत बढ़िया, चलिए जी आगे आ जाइए। श्रुत्यानुप्रास बहुत बढ़िया है, श्रुत्यानुप्रास आराम से सुन लीजिएगा, इसीलिए मैंने वर्णमाला पहले ही पढ़ा दिया था आपको। मैंने कहा था ना, आपस में जितने व्याकरण के आपके जितने भी टॉपिक हैं आपस में इंटर रिलेशनशिप है सबका, और वही आपका अंतः संबंधी यहाँ पे आ गया है। देखिएगा, मैंने कहा पंक्ति में एक ही वर्ग के, वर्ग ने आपने पढ़ा ना, पांच वर्ग होते हैं, पच्चीस व्यंजन होते हैं, पढ़ा था ना। यहाँ पे आ गया काम क्या, एक ही वर, वर्ग के वर्णों का बार बार आना, मतलब एक ही वर्ग हो, चाहे वो चा वर्ग हो, चाहे वो का वर्ग हो, चाहे वो आपका टा वर्ग हो, चाहे ता वर्ग हो, चाहे पा वर्ग हो, अगर एक ही वर्ग के वर्ण बार बार रिपीट हो रहे हैं तो क्या हो जाएगा जी, अंत्यानु सॉरी श्रुत्यानुप्रास हो जाएगा। श्रुत्या का मतलब यही होता है कि वर्गी वर्ण जो है बार बार आ जाए। सुनिएगा, मैंने कहा दीनांत था, क्या था, दीनांत था, थे दीनानाथ डूब थे, मतलब दिन का अंत हो रहा था, मतलब शाम हो रही थी। और दीनानाथ किसे कहा जाता है, सूर्य का पर्यायवाची है सर। किसका पर्यायवाची है, सूर्य का। सूर्य जी क्या हो रहे थे, डूब रहे थे। सधेनु आते ग्रह, सधेनु का मतलब पता है, सा का मतलब हो गया साथ में, धेनु का मतलब क्या होता है जी, गाय होता है। सधेनु आते ग्रह, ग्रह का मतलब क्या होता है, घर होता है। ग्रह ग्वाल, ग्वाल कौन होता है, जो गाय चराने वाले होते हैं ना, कृष्ण जी की बात हो रही है, जो गाय चराने वाले होते हैं वो बाल आ रहे थे, बाल का मतलब बच्चे आ रहे थे। तो दीनांत था, थे दीनानाथ डूबते, सधेनु आते ग्रह ग्वाल बाल थे। आप कहेंगे सर मुद्दे की बात कीजिए, कहना क्या चाह रहे हैं, मुद्दे की बात सुनिएगा। मैंने कहा यहाँ पे क्या आया सर, दा आया, यहाँ पे ना आया, यहाँ पे भी ना आ गया, यहाँ पे ता आ गया, यहाँ पे भी दा आ गया, यहाँ ना आ गया, यहाँ ता आ गया। आपने सुना है ना, कौन सा वर्ड आ गया सर, ता वर्ग आ गया। कौन सा, ता वर्ग के यहाँ पे क्या हो रहा है, रिपीटिशन हो रहा है। कैसे हो रहा है सुनिएगा, ता, था, दा, धा और ना, यही तो होते हैं ना पांच आपके। ता भी आ गया, ता भी आ गया आपके, दो बार आ गया, उसके बाद था भी आ गया, दो बार आ गया, उसके बाद दा भी आ गया, दो बार आया भाई साहब, उसके बाद धा भी आ गया आपका, ना भी आ गया। मतलब इसी पंक्ति में क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा, इसी पंक्ति में क्या हुआ, इसी लाइन में क्या हुआ, आपके वर्गी वर्ण मिल गए, तो क्या हो गया सर, श्रुत्यानुप्रास हो गया। बात समझ में आई ना? चलिए जी आगे बढ़िए। अच्छा जी चलिए जी आगे आ जाइए, लीजिए क्वेश्चन भी आ गया, क्वेश्चन आ गया उसी पे भाई साहब। मैंने कहा था क्वेश्चन कहां से पूछेगा, कहीं और से नहीं पूछेगा। मुदित महीपति मंदिर आए, सेवक सचिव सुमंत्र बुलाए। अभी अभी पढ़ा था, बताइए जी कौन सा अलंकार है, आंसर दीजिए कौन सा अलंकार होगा, बताइए जी। आंसर आने चाहिए सबके, देखता हूं कौन कौन आंसर देता है। <coughs> चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल पढ़ लीजिए सावन जी अच्छे से। सरस्वती सिंह जी कह रही हैं पढ़ लो अच्छे से, बताइए क्या होगा आंसर दीजिए। बहुत बढ़िया, देखिए क्या कहा मैंने, मुदित महीपत, यहां भी क्या हो रहा है, मां रिपीट हो रहा है, मां रिपीट हो रहा है, मां रिपीट हो रहा है, सा रिपीट हो रहा है, सा रिपीट हो रहा है, सा रिपीट हो रहा है। मतलब क्या हुआ सर, एक से अधिक वर्ण रिपीट हो रहे हैं, और चाहे एक वर्ण रिपीट हो चाहे एक से अधिक वर्ण रिपीट हो, होगा क्या, अनुप्रास अलंकार होगा, क्योंकि भेद तो हमने सारे पढ़ ही लिए हैं। सिंपल सी बात है, क्या होगा, अनुप्रास होगा। बाकी ये किसका है, अर्थालंकार का है। ये किसका है आपका, शब्द अलंकार का है और ये भी शब्द अलंकार का है, तो वो लोग हम लोग बाद में पढ़ेंगे। यहां पता चल गया आपको क्या हुआ, अर्था शब्द अलंकार का अनुप्रास अलंकार हो गया। सिंपल सी बात है, ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने दिया बिल्कुल सही, गजब ढा रहे हो आप लोग। यूपीएसआई बैच दो हजार सॉरी दो हजार सत्रह में पूछा गया है, थर्ड बैच में 21 दिसंबर को। चलिए जी आ जाइए आगे, लीजिए फिर क्वेश्चन आ गया। डैश यह पंक्ति अनुप्रास अलंकार का उदाहरण है। कौन सी पंक्ति है भाई साहब जिसमें अनुप्रास अलंकार है? अभी अभी मैंने बताया है, आंसर कर दीजिए आप लोग, बताइए जी क्या होगा, आंसर कीजिए। गजब आ रहा है, आज मजा आने वाला है, बताइए आंसर क्या होगा इसका। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं सब लोग। चलिए जी करिए आंसर क्या होगा। रीजनिंग होगी भाई साहब, स्वप्निल मैम रोज रीजनिंग पढ़ा रही हैं और आप कह रहे हो मैं सर रीजनिंग नहीं होगी क्या? स्वप्निल स्वप्निल मैम आपकी दिन में रीजनिंग लेती हैं। चलिए जी बताइए क्या होगा। अब देखिए देखिए फूल सी बच्ची, क्या यहाँ पे वर्ण रिपीट हो रहे हैं? पूछ क्या रहा है? अनुप्रास पूछ रहा है, और हमको पता है अनुप्रास में क्या होगा जहां वर्ण बार बार रिपीट हो। जन नवजीवन दो घनश्याम हमें क्या रिपीट हो रहा है? नहीं रिपीट हो रहा है। चरण कमल बंदो हरिराई रिपीट हो रहा है? नहीं। लेकिन कहा तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, ता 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 मार ता की झड़ी लगी हुई है। सर जी क्या है? अनुप्रास अलंकार है। बहुत सही, बहुत बढ़िया। क्या है जी? अनुप्रास अलंकार है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगा आपको देख के, बहुत अच्छा कर रहे हैं सर जी। वर्णमाला की पड़ गई है भाई साहब, आप नहीं पढ़ी है तो मैं डलवा दूंगा यार, आप परेशान ना हो। बिल्कुल वहां पे स्टडी लैब पे पहले डाली जा चुकी है जो हमने पढ़ाया था स्टडी लैब पे, नहीं पढ़ी है भाई साहब, मैं पूरा का पूरा फिर डाल दूंगा, थोड़ा सा यकीन कर लो हम पे। चलिए जी, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, वाक्य लिखा हुआ है, एक पंक्ति लिखी हुई है, बताइए जी पंक्ति में मां व्यंजन की आवृत्ति हुई है। भाई साहब आंसर दे दिया क्वेश्चन में ही, क्वेश्चन में ही आंसर दे दिया। क्या कह रहा है? मां वर्ण की क्या हो रही है? मां व्यंजन की पुनरावृत्ति हो रही है, आवृत्ति हो रही है। वर्ण की आवृत्ति किस अलंकार में होती है? अभी तक मैं चीख रहा था, क्या चीख रहा था कि वर्ण की आवृत्ति हो, वर्ण की आवृत्ति हो, कहां होगी भाई साहब बताइए जी। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, गजब डाल दिए सर जी। क्या किया एग्जामिनर ने, क्वेश्चन में ही आंसर दे दिया। क्या हो जाएगा? अनुप्रास अलंकार हो जाएगा भाई साहब। क्या होगा? अनुप्रास अलंकार। इसी तरह से इजी आता है यार। कौन कह रहा था भाई अलंकार बहुत टफ है सर जी पढ़ा दीजिए, ये है वो है, इतना गजब है, इतना सरल है, आप लोग बता रहे हो कठिन है। चलिए जी बताइए, आपके 15 दिसंबर 2017 में एसआई में पूछा गया था, ये भी एसआई का ही क्वेश्चन है। <coughs> बहुत बढ़िया, चलिए अगला देखिए। हाँ जी फिर वही आ गया, क्या? जहां अनेक व्यंजनों की एक बार स्वरूपता, ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छे से, शब्दों में खिला दिया आपको भाई साहब ने। क्या कहा? स्वरूपता का मतलब पता है, समान रूप से। मैं लिख देता हूं कैसे, समान रूप से मतलब समान अर्थ वाला क्या हो, क्रमशः आवृत्ति हो जाए, रिपीटेशन हो जाए, वहां कौन सा अनुप्रास प्रयुक्त होगा? क्या बताया? समान रूप हो, कौन सा होगा सर? जब एक शब्द का एक शब्द की पुनरावृत्ति हो, मतलब एक शब्द दो बार आया हो या दो से अधिक बार आया हो, और वहां पे क्या हो, समान अर्थ हो, दोनों के अर्थ क्या हो, समान हो। फिर वही कथा मैं हर बार करता हूं, आदमी हूं आदमी से क्या करता हूं जी, लाटा अनुप्रास हो गया। क्या हो गया, लाटा अनुप्रास हो गया। सिंपल सी बात है। भाई साहब ने फिर क्या किया, क्वेश्चन में ही आंसर दे दिया। बताइए जी, मजा आया नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। चलिए जी अगला देख लीजिए। दिए गए विकल्पों में से अनुप्रास अलंकार का उचित उदाहरण पहचानना है। पहचानिए जी, अनुप्रास में होता क्या है, वही तो चीख रहे हैं भाई साहब उतनी देर से। यार कौन कह रहा था कि अनुप्रास अलंकार, ये आपके अलंकार बहुत डर भरा हुआ है। आ जाओ भाई साहब जितने डर वाले हो। चलिए जी बताइए, सारंग ले सारंग चली, ध्यान दीजिएगा, सारंग का मतलब जानते हैं क्या होता है? बहुत से होते हैं। सारंग का मतलब स्त्री भी होता है, सारंग का मतलब दीपक भी होता है, सारंग का मतलब आपकी हवा भी होता है, सारंग का मतलब जो स्त्रियां साड़ी पहनती हैं उनका जो पल्लू होता है, जो आंचल होता है, उसको भी सारंग कहा जाता है। सारंग का मतलब सांप भी होता है। मतलब यहाँ पे तो भाई साहब अर्थ के आधार पे क्या हो रहा है, चमत्कार हो रहा है, ये थोड़ी अनुप्रास होगा। चलिए जी, नवजीवन दो घनश्याम में, फिर वही आ गया, ये भी नहीं अनुप्रास होगा। अब जीवन में नहीं, क्या है, अब जीवन में नहीं जीवन है, हाय हाय आ गया जी, बताइए क्या होगा। कानन कठिन भयंकर भारी, अब उधर आओ अजर बिहारी, वो तो अलग हो गया जी। ये देखिए क्या कह रहा है, अब जीवन में, जीवन का मतलब समझ गए ना, जीवन का मतलब प्राण हो गया, जीवन का मतलब जीना हो गया, और यहां भी जीवन का मतलब क्या है, जीवना ही, जीना ही है। तो यहां पे अर्थ क्या हो रहा है, समान हो रहा है। और जब दो शब्दों के अर्थ समान हो क्या होगा जी, ला, लाटा अनुप्रास होगा। क्या होगा, लाटा अनुप्रास होगा। मतलब है क्या, अनुप्रासी तो पूछ रहा है ना, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जिन्होंने दिया, बहुत बढ़िया। भाई साहब डी क्यों कर रहे हो, डी क्यों कर रहे हो, डी कैसे हो जाएगा यार। जीवन का मतलब क्या है, जीवन है, जीना है। जीवन का मतलब यहाँ भी क्या है, जीना है, अलग अलग थोड़ी है। सारंग का मतलब बहुत अलग होता है, इस सारंग का भी मतलब अलग हो गया। जैसे कनक कनक ते सौगनी यमक में आ गया, कनक का अर्थ अलग हो गया और कनक का अर्थ अलग हो गया। चलिए जी आ जाइए, अगला देखिएगा, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम में कौन सा अलंकार है बताइए जी। देखिए बहुत ध्यान से, यहां क्या आया, रा आया। देखिएगा यहां भी क्या आया, रा आया, यहां भी क्या आया, रा आया, यहां भी रा आ गया, यहां भी रा आ गया। भाई साहब रा रा आ रहा है जब, तो क्या होगा, कौन सा अलंकार है, सिंपल सी बात है, कौन सा है जी, अनुप्रास अलंकार है। क्योंकि हमने पढ़ रखा है क्या, अनुप्रास अलंकार में क्या होता है जी, अनुप्रास अलंकार में वर्णों की रिपीटेशन होती है, अल्फाबेट बार बार वही वाला आ जाता है, समझ लीजिए कौन सा है, अनुप्रास अलंकार है। 2017 में पूछा गया है, आपके सेकंड बैच में 12 दिसंबर को पूछा गया था। चलिए जी आ जाइए, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा जी। चारुचंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में। भाई साहब बचपन से पढ़ते पढ़ते एक तो ये हो गया कनक कनक वाला, और एक ये हो गया एक तर, तर, तरुवर वाला हो गया। भाई साहब इतना पढ़ा है ना, high school, ninth, eighth, inter, हर जगह पढ़ा है। यहाँ भी क्या है चा है, यहाँ भी क्या है चा है, यहाँ भी क्या है चा है, और जहां और कह भी रहा है जल थल में जहां चा और ला की क्या हो रही है, आवृत्ति हो रही है। सर आपने तो क्वेश्चन में ही आंसर दे दिया, क्वेश्चन में ही आंसर दे दिया क्या, चा और ला की भाई साहब वर्ण की आवृत्ति हो रही, वर्ण की आवृत्ति अनुप्रास में होती है यार, सिंपल सी बात है। क्या बना दिया क्वेश्चन गुरुजी, थोड़ा सा टफ करते तब हमारे दोस्त करते, कहते आ जाइए जितना टफ लाना है। चलिए जी बताइए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। फिर वही आ गया भाई साहब, कितना वही पूछ रहा है बार बार। अच्छा जी यूपी कांस्टेबल में पूछ लिया गया है, यूपी कांस्टेबल का एक रख दिया। मुदित मनोहर मानस देखा, पंक्ति में अलंकार बताइए। भाई साहब माँ आ गया, माँ आ गया, माँ आ गया, पुनरावृत्ति हो रही है वर्ण की, कह कह के थक गया, क्या होगा जी, अनुप्रास अलंकार होगा। बताइए समझ में आई बात या नहीं, बताइए जी। ग्यारह दोबारा बताओ। अच्छा जी ग्यारह देख लीजिए एक बार और। रघुपति राघव राजा राम, रा रा रा, अच्छा बारह है ये, ये भी अनुप्रास है। हाँ जी एक बार और सुन लीजिए, मैं दोबारा बता देता हूं, एक बार और सुन लीजिएगा, मैं दोबारा आपको बता देता हूं कौन सा होगा। अब जीवन में नहीं जीवन है, अब जीवन में नहीं जीवन है। सर जी जीवन का भी मतलब क्या है जीना, और जीवन का भी मतलब क्या है जीना, बात एक ही हो गई, क्या हो जाएगा, सेम चीज पूछ रहा है, क्या होगा। अच्छा जी दिए गए विकल्पों में अनुप्रास अलंकार पूछ रहा है, है अनुप्रास पूछा है यार, बहुत बढ़िया पूछ लिया आपने। क्या पूछ रहा है, अनुप्रास अलंकार पूछा है, लाटा नहीं पूछा था सर जी। का यहाँ पे भी रिपीट हुआ, का यहाँ पे भी रिपीट हुआ, यहाँ भी का आ गया, मतलब क्या हो गया, अनुप्रास अलंकार हो गया। हाय हाय बहुत बढ़िया किया। किसने पूछा था, एक बार मैं नाम पूछूंगा उसका, किसने पूछा था एक बार नाम बता दो, ऐसे थंब करके देख लो कौन किसने पूछा था। गजब ढा दिया भाई साहब आपने, बहुत सही किया, वरना गड़बड़ हो जाती। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। चलिए जी आज आगे आ जाइए, इसका डी वाला होगा, बहुत बढ़िया। चलिए आगे देख लीजिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ जी यमक अलंकार आ गया भाई साहब, कौन सा आ गया, यमक अलंकार आ गया। अब इसको देखिएगा अच्छे से, क्योंकि लाटा और यमक में आपके यही पूछ लेता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अच्छा किया आपने। अच्छा जी मानवीर चौधरी जी, आपके लिए क्लैपिंग बनती है भाई साहब, आपके लिए, मतलब आप बहुत ध्यान से पढ़े, बहुत अच्छा, बिल्कुल सही किया, वरना गड़बड़ हो जाती। हाँ जी यमक अलंकार में क्या होता है सुनिएगा, जहां कोई शब्द एक से अधिक, देखिए कौन सा, जहां कोई शब्द, मैं पेन बदलता हूं फिर समझाता हूं, जहां पे कोई शब्द क्या हो एक से अधिक बार, किससे, एक से अधिक बार प्रयुक्त होता है, मतलब प्रयोग होता है, और क्या होता है तथा उसका अर्थ क्या हो सर जी, अलग अलग हो, अर्थ क्या हो, अलग अलग हो, वहां क्या हो जाएगा आपके यमक अलंकार होगा। ध्यान दीजिएगा कैसे। और भाई साहब एक तो आपने गजब बचपन से पढ़ रखा है, कनक कनक ते सौगुनी मां दगता दिखाए, या पाए बौराए जग या खाए बौराए। मतलब क्या हो गया, एक कनक का मतलब सोना हो गया, एक कनक का धतूरा, और भाई साहब दोनों में बौरा जाता है आदमी जब पा जाता है। जेत, अब सुनिएगा ध्यान से, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है यूपी ट्रिपल एससी में, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है यूपीएसआई में, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है आपके इसमें क्या कहते हैं आपके कांस्टेबल में, टेट में, सुपर टेट में, हर जगह रिपीट करता है। जेते तुम तारे, सुनिएगा, जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे। अब सोच सुनिए, ये किसके लिए कहा गया है? ये गंगा नदी जी के लिए कहा गया है। किसके लिए? ये गंगा नदी जी के, के, के लिए कहा गया। और गंगा नदी जी क्या करती हैं? तारती हैं भाई साहब, पापों का उद्धार करती हैं। सुनिएगा, मैंने कहा जितने तुम तारे, तारने का मतलब जानते क्या हो गया? उद्धार करना हो गया। क्या हो गया जी? उद्धार करना हो गया। तेते नभ में ना तारे, तारे का मतलब क्या हो गया? जो सितारे होते हैं ना नभ में, मतलब आकाश में जो तारे हैं वो हो गया। अब एक तारे का मतलब क्या हो गया? उद्धार हो गया। एक तारे का मतलब क्या हो गया? सितारा हो गया, मतलब वो वाले तारे हो गए जो आपके कहाँ हैं? आकाश में है। तो मतलब क्या हुआ, शब्द दो बार आया है और दोनों बार अर्थ क्या है? अलग है, लेकिन शब्द क्या है? समान है। जब समान शब्द हो, अर्थ अलग अलग हो, क्या होगा? यमक अलंकार होगा। बहुत बढ़िया सरिता यादव जी, आपको कौन इग्नोर करेगा? अच्छा जी <coughs> चलिए आगे देखिए, बहुत अच्छा आया है, कई बार पूछा गया है, ध्यान से सुनिएगा। क्या कह रहा है? सारंग लय सारंग चली कै सारंग की ओट। सुनिएगा अच्छे से, बहुत गजब वाला है। सारंग लय सारंग चली कै सारंग की ओट, और सारंग झीनो पाए के सारंग कई गए चोट। सारंग लय सारंग चली कै सारंग की ओट, सारंग झीनो पाए के सारंग कई गए चोट। सुनिए, एक सारंग का मतलब क्या है? सारंग लय सारंग चली, एक सारंग का मतलब है दीपक। क्या होता है सर? यहां पे लिख देता हूं, एक सारंग का मतलब होता है दीपक। दीपक कौन सा? दिया जो होता है जलने वाला। एक सारंग का मतलब जानते क्या होता है? स्त्री होता है। क्या होता है सर? स्त्री होता है। सारंग मतलब दीपक को लेके स्त्री चल रही है। कई सारंग की ओट मतलब जो पल्लू होता है, आंचल होता है ना, क्या बोलते हैं, जो साड़ी का आंचल होता है या जो दुपट्टे का आंचल होता है, उसको क्या कहा जाता है? आपके सारंग कहा जाता है। कई सारंग की ओट और सारंग झीनो पाई के, फिर वही बात, क्या झीनो पाई के मतलब आंचल, क्या झीनो मतलब का पता है, हट, थोड़ा सा हट गया, क्या किया, हटा हुआ पाके। सारंग का मतलब हो गया हवा, हवा क्या करी, दीपक को बुझा गई, सारंग कई गई चोट। क्या हो गया सर? यमक अलंकार हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि एक शब्द कई बार आया है और हर शब्द के अलग क्या है, हर शब्द के अर्थ क्या है, अलग अलग है। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है सर, शब्द के अकॉर्डिंग चमत्कार हो रहा है। कौन सा है जी? यमक अलंकार है। बहुत बढ़िया, आगे आ जाइए, सुनिएगा बहुत अच्छे से। तीन बेर खाती थी ते वे तीन बेर खाती हैं, आपको दिख नहीं रहा होगा शायद नीचे। देखिए तीन बेर का मतलब जानते क्या हो गया? एक बेर का मतलब हो गया फल से, और एक बेर का मतलब जानते हैं क्या हो गया? एक बेर का मतलब हो गया किससे? समय से, अर्थात टाइम से। किससे? समय से। जो तीन तीन बार खाती थी, इसकी लंबी कहानी है, कभी फिर किसी दिन सुनाऊंगा। एक राजा जी थे, वो मतलब उनसे युद्ध हुआ, उनकी जो रानियां थी, जो आ, कहते हैं भूषण जी ने लिखा है इसको, ठीक है ना, कभी बताऊंगा बहुत अच्छे से। तीन बेर खाती थी, मतलब तीन बार जो खाती थी, आज क्या है, तीन फल बेचारी खा के जी रही हैं। मतलब यहाँ पे बेर का मतलब फल आ गया, यहाँ पे बेर का मतलब क्या, समय आ गया। सुनिएगा आगे सुनिएगा, चलिए जी आगे देखिएगा, बहुत अच्छा है जी। जी क्वेश्चन आ गया, बताइए जी, वहीं से क्वेश्चन बनेगा यार, आप सबको पता है कहां से आएगा, वहीं से आएगा। सुनिएगा, जहां एक शब्द की एक से अधिक बार क्या हो, एक शब्द एक से अधिक बार आए, भिन्न भिन्न मतलब अलग अलग अर्थ हो, वहां कौन सा अलंकार होगा? भाई साहब इतनी देर से तो मैं बोल रहा था, कौन सा अलंकार होगा सर? सिंपल सी बात है, यमक अलंकार होगा। कौन सा होगा? यमक अलंकार होगा। साधारण सी बात है, जब अर्थ अलग अलग हो क्या हो जाएगा? यमक अलंकार हो जाएगा। बहुत सिंपल सी बात। चलिए जी अगला देखिएगा, हजार बार पढ़ा है और कितनी बार पूछा गया है? चार बार पूछा गया है आपके किसमें? यूपीएसआई में। 2017 में ही इसको क्या किया, चार बार रिपीट कर दिया। और एग्जामिनर जबकि जानता था बच्चे के, मतलब जो हम लोग थे, कब से पढ़े हैं? बचपन से पढ़े हैं भाई साहब, कक्षा पांच से, क्लास फिफ्थ से पढ़े हैं। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, या वाह खाए बोराए जग या पाए बोराए। भाई साहब क्या होता है, एक कनक का मतलब हो गया क्या? स्वर्ण हो गया, अर्थात सोना हो गया। कौन सा सोना? गोल्ड वाला सोना, ठीक है ना। उसके बाद एक कनक का मतलब पता है क्या, जो गांव में धतूरा लगता है ना, जो अरे हाँ धतूरा से याद आया सबको, महाशिवरात्रि की बधाइयां हो, महाशिवरात्रि मंगलमय हो आपका। जो शिवरात्रि में लोग आज तो बड़ा भांग वांग फूंक रहे होंगे, और कुछ ज्यादा नशेड़ी लोग होते हैं वो क्या करते हैं सर, धतूरा चढ़ाते हैं। और शंकर जी पे भी क्या धतूरा खाते हैं, और शंकर जी जी पे भी क्या है धतूरा चढ़ाया जाता है। सुना जाता है कि कहा जाता है कि वेदों में भी लिखा है धतूरे से क्या होता है, शंकर जी प्रसन्न हो जाते हैं। मतलब नशेड़ी आदमी तो क्या होगा, धतूरे से प्रसन्न हो जाएगा। एक का सोना का मतलब किसी सोना अगर किसी को मिल जाए, भाई साहब एक किलो सोना मिल जाए मैं खुद बौरा जाऊंगा यार। तो जिसको सोना मिल जाए क्या होता है, बौरा जाता है, ठीक है ना। और एक अगर उसको धतूरा खिला दिया जाए वो भी क्या होगा, बौरा जाएगा। कहने का उद्देश्य क्या है कि यहाँ पे कनक कनक दो बार आया है, एक कनक का मतलब क्या हो गया, स्वर्ण हो गया, अर्थात क्या हो गया जी, सोना हो गया। और एक कनक का मतलब क्या हो गया, धतूरा हो गया। दोनों अर्थ अलग अलग हैं, क्या हुआ आपके, यमक अलंकार हो गया। कितनी बार आया है सुनिएगा, थर्ड बैच तेरह दिसंबर 2017, फर्स्ट बैच 15 दिसंबर 2017, सेकंड बैच 16 दिसंबर 2017, फर्स्ट बैच 22 दिसंबर 2017। मतलब यही मिला था, कुछ और रख दिया होता है यार। चलिए जी आइए अगला देखिएगा। <coughs> डैश यह पंक्ति यमक अलंकार का भेद नहीं है। अब देखिए तीन यहां पे ऐसी, क्वेश्चन एलिमिनेट करना सीखिएगा, तीन यहां पे ऐसी हैं जो यमक अलंकार की हैं, एक ऐसी है जो यमक अलंकार की नहीं है। आप पहचानिए कौन सी है, बताइए जी कौन सी है जो यमक अलंकार का भेद नहीं है। नीचे से देखते हैं, खग कुल कुल सा बोल रहा। अब देखिए खग, खग का मतलब समझते हैं, खग का मतलब होता है पक्षी।
पक्षी, और जो पक्षी का वर्ग होता है पक्षी कुल बोलते हैं उसको, मतलब कई सारे पक्षियों को क्या कह दिया गया, पक्षी कुल कह दिया गया। और कैसे बोल रहा है, कुल कुल सा बोल रहा है। क्या बोल रहा है जी, कुल कुल सा बोल रहा है, आवाज कर रहा है। कौन, कुल कर रहा है, मतलब एक कुल का मतलब क्या हो गया, खगकुल अर्थात पक्षी हो गया। एक कुल का मतलब हो गया जो आवाज आती है ना कुल कुल की, एक का मतलब हो गया आवाज। तो ये क्या हो गया सर, मैंने कहा यमक अलंकार, अर्थ क्या हो गया, अलग हो गया। देखिएगा, मैं एक मूवी देख रहा था सन्नी देओल की, किसकी, सन्नी देओल, बहुत अच्छी स्टोरी है, सुनिएगा आपकी यमक अलंकार आएगा कैसे। मैं एक सन्नी देओल की मूवी देख रहा था, उसमें कहा अगर एक फोन करता है और किसको हड़काता है भाई साहब, एक जो डके वो होता है ना, जो विलन होता है, उसको फोन करता है, कहा हेलो कौन बोल रहे हो, उसको धमकाता है, क्या कहता है, अरे तुम बोल कौन रहे हो। तो सन्नी देओल कहता है अरे अगर हमें जान जाओगे, सुनिएगा, अगर हमें जान जाओगे तो किससे जाओगे, जान से जाओगे। किससे जाओगे जी, जान से जाओगे। सुनिएगा, एक जान का मतलब क्या हो गया, एक जान का मतलब हो गया जानकारी। क्या हो गया सर, एक जान का मतलब हो गया जानकारी करना, मतलब हमें अगर जान गए तो क्या होगा, जान से जाओगे। एक जान का मतलब क्या हो गया, प्राण हो गया सर जी, क्या हो गया, प्राण हो गया। मैंने कहा क्या यार सन्नी देओल साहब, आपने तो यमक अलंकार बोल दिया, क्या हो गया जी, आपका यमक अलंकार हो गया। सुनिएगा, कर का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आया हुआ है, कर का मन का डारी दे, मैं इसको हटाता हूं, सुनिएगा, मतलब ये तो क्या हो गया, ये तो आपका यमक अलंकार हो गया, सिंपल सी बात है, कुल कुल आया है, बार बार क्या हो गया, यमक अलंकार हो गया। कर का मन का डाल दे, कर का मतलब पता है, जो कर का मतलब होता है हाथ, क्या होता है जी, कर का मतलब होता है हाथ, हाथ वाला जो माला फेर रहे हो उसको डाल दो, ठीक है ना, डाल दे। मन का मन का फेर, क्या कह रहा है, मन का मन का फेर, मतलब मन का जो मन का है, मन की माला फेरो, तो एक मन का मतलब क्या हो गया, एक मन का मतलब हो गया क्या सर, एक मन का मतलब हो गया जो माला फेर रहे हो, एक मन का मतलब क्या हो गया कि मन की बात है, जो मन का माला है वो वाला फेरो। तो इसके भी क्या हो गया, अर्थ अलग अलग हो गए। आगे सुनिएगा, फिर वही आ गया अभी जो पढ़ा था, तीन बेर खाती थी तेवे तीन बेर खाती हैं, ये भी क्या हो गया, यमक हो गया। लेकिन सूरज जग का बुझा बुझा, ये क्या हो गया, यहाँ पे बुझा बुझा दो बार आया है, लेकिन बुझा का मतलब क्या होता है भाई साहब, फ्यूज हो गए, तो बुझा बुझा क्या हो गया, समान हो गए, अर्थात क्या हो गया, अगर आप कहोगे लाटा अनुप्रास है तब तो ठीक है, लाटा अनुप्रास हो जाएगा, लेकिन यमक अलंकार नहीं होगा। चलिए जी बताइए, मजा आया? <laughs> कह रहे हैं सर आप रोज मूवी देखते हो और हमें पढ़ने के लिए क्या करते हो, कहते हो। सर जी ऐसे ही बस देख रहा था, थोड़ा सा ऐड जो वाला जो नहीं आता है वही देख रहा था। मैंने कहा यमक अलंकार है भाई साहब, आप लोगों के समक्ष रख दिया। 2017 में पूछा गया, 21 दिसंबर में। चलिए जी, हाँ जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके 2017 में ये भी पूछा गया, सुनिएगा ध्यान से। कहे कवि बेनी बयान, सॉरी, कहे कवि बेनी, सुनिएगा, कहे कवि बेनी बेनी व्याल की चुराई लीन्ही, क्या कह रहा है? अब देखिए यहां पे एक बेनी का मतलब जानते हैं क्या हो गया? एक बेनी का मतलब हो गया बांसुरी। क्या हो गया? बांसुरी हो गया। ये जो बेनी बजाई जाती है वो हो गया, मतलब बजाने वाला क्या हो गया आपका वाद्य यंत्र हो गया। अच्छा, एक बेनी का मतलब पता है, बेनी ब्याल जी हुए थे जो कवि थे। कौन से? एक का मतलब हो गया कवि और एक का मतलब क्या हो गया सर? बांसुरी कह दीजिए अगर अपनी भाषा में कहना है। एक का मतलब हो गया बांसुरी, मतलब कवि बेनी की क्या किया, बेनी ब्याल की चुराई ली। एक बेनी का मतलब हो गया बांसुरी, एक बेनी का मतलब हो गया कवि, जो बेनी जी हैं उनकी बात हो रही है। क्या हो गया सर? मैंने कहा यमक अलंकार है, आप सबको पता है यमक अलंकार कब होगा, 2017 में आपके ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए जी अगला देखिएगा, आय हाय बहुत गजब आया है सजना। अब देखिए एग्जामिनर भी मजे लेता है भाई साहब फुल वाले। अब कहिए एग्जामिनर नहीं देखता है क्या मूवी? देखता है, इसीलिए तो रख दिया। सजना है मुझे सजना के लिए, कौन कौन है भाई जो ये वाले सपने देखता है? सजना है मुझे, सुनिएगा, सजना है मुझे किसके लिए? सजना के लिए। एक सजने का मतलब जानते हैं क्या हो गया? एक सजने का मतलब हो गया पहनावा, इतना मतलब आ, क्या कहते हैं यार उसको, अरे पहनावा पहन लेना या कह दीजिए मेकअप करना, आ गया याद, मेकअप करना। एक सजना का मतलब हो गया अच्छे कपड़े पहनना, मेकअप करना, किसके लिए? सजना के लिए। सजना का मतलब पता है क्या हो गया? जिसको हम प्रेम करते हैं, अर्थात प्रेमी के लिए, प्रेमी के लिए कह सकते हो या पति के लिए भी कह सकते हो, लेकिन यहां पे सजना क्या होगा? प्रेमी के लिए हो जाएगा। बहुत बढ़िया, हाय हाय क्या बात है। चलिए जी, एक सजना का मतलब क्या हो गया? एक सजना का मतलब पहनावा हो गया, या मैं हिंदी में लिख देता हूं यार, क्या हो गया? मेकअप हो गया सर। क्या करना? मेकअप करना, मतलब एक क्या कर रही है? मेकअप कर रही है, किसके लिए? एक सजना का मतलब हो गया प्रेमी हो गया। बात आई ना समझ में? मतलब दोनों सजना के अर्थ क्या है? अलग अलग हैं। तो क्या हो गया? मैंने कहा सर यमक अलंकार हो गया। क्यों नहीं आंसर दे रहे हो आप लोग? सबके आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। बिल्कुल अलंकृत होना, सुसज्जित होना, ये भी कह सकते हो, ये तो शुद्ध हिंदी हो गया। मैंने कहा आपको अपनी भाषा में समझाते हैं। एक सजना का मतलब हो गया अलंकृत होना, आभूषण पहनना, कपड़े पहनना, सुसज्जित होना, बहुत बढ़िया बात है। एक का मतलब हो गया क्या? प्रेमी कह सकते हो, पति कह सकते हो, बहुत अच्छा। चलिए जी, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। चलिए आगे देखिए, अगला देखिए क्या यू आपके इसमें पूछा गया। अच्छा जी, खत्म हो गया। चलिए जी, समय भी हो गया है और मुझे लगता है यहाँ पे आपके 20 क्वेश्चन समाप्त हो गए हैं। चलिए जी, मैं फिर से एक बार बता दूं, आपका समय भी हो चुका है, जो भी आपकी क्लासेस थी। आपको अगर मजा आया है तो आज एक बार ये बता दीजिए भाई साहब, आज नंबर कितने दे रहे हो हमको 10 में से? अभी अलंकार आपके कौन से बचे हैं सर? श्लेष अलंकार आपका बचा है, उसके बाद हम लोग यह अर्थालंकार पढ़ेंगे। तो जितने भी अलंकार वाले हैं ना, इस बार अलंकार पूरा हम लोग खत्म करके फिर रस पढ़ेंगे, फिर छंद पढ़ेंगे, इसी लय में पढ़ेंगे, इसी मजेदारी के साथ पढ़ेंगे। कितने आज आंसर हमको कितने दे रहे हो बताइए जी। अच्छा जी, सावन चौहान जी कह रहे हैं मजा आ गया, बहुत मजा आया, thank you sir, 10 में से 10 आए हैं भाई साहब, गजब, बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, आप इतना प्यार दे रहे हो हमको। इसी तरह से मनोरंजन के साथ पहली बार हिंदी हम लोग पढ़ेंगे, किसके साथ? मनोरंजन के साथ, जैसे हमको हमारे सर ने पढ़ा है उसी तरह से मैं आपके साथ प्रस्तुत कर रहा हूं। चलिए जी, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार जी, शुभ रात्रि है आप सभी को।
आपका प्यार यूं ही बना रहे। और हाँ, एक चीज और कहूंगा भाई साहब, अगर ये धन्यवाद देना है ना तो अमन सर को जरूर दीजिएगा, क्योंकि इस बैच को यहां पे लाने वाले, आप लोगों के सामने रखने वाले सिर्फ अमन सर हैं। उनका एक बार धन्यवाद दिल से कर दीजिएगा। सब लोग आज कमेंट में लिख दीजिएगा thank you Aman sir मेरी तरफ से। और महाशिवरात्रि को आप सभी को बहुत बहुत बधाई है, बहुत बहुत आपका सबका मंगलमय हो। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, सबको शुभ रात्रि है जी। और एक बार अमन सर के लिए thank you जरूर बोल दीजिएगा आपके अपने तरफ से। अगर आप सभी को मजा आ रहा है, आनंद आ रहा है और आपको लग रहा है कि यहाँ से अच्छा दिया जा रहा है। एक चीज और बताऊंगा कि कहीं भी आपको कोचिंग ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है सर जी, क्योंकि यहाँ से जो मिल रहा है आपको उतना ऑफलाइन कोचिंग में भी नहीं मिलेगा। मतलब आपको कहीं भी पैसा वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। आप स्टडी आपके लैब पे रहिए और लैब के साथ बने रहिए, आपको हर सुविधाएं मिलेंगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसा कि बताया गया है। और हम आपका पीछा तब तक नहीं छोड़ने वाले हैं जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है। चलिए जी, नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद, शुभ रात्रि सबको, और मिलते हैं फिर आपसे इसी टाइम कल फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।